Hello everyone, I am priyankagaurr. Welcome back to my channel Learning with Pace. Class seventh की हिस्ट्री का ये है first chapter and the chapter name is tracing changes through a thousand years. तो यहाँ पर हम एक हज़ार सालों में जो चेंजेस हुए ना, उन चेंजेस को ट्रेस करेंगे, मतलब उन चेंजेस के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर हम एक हज़ार सालों में जितने भी चेंजेस हुए, be it socially, politically, economically, कैसे भी चेंज थे, उन्हीं सब चेंजेस की हम यहाँ बात करेंगे। लेकिन अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आएगा कि हम कौन से एक हज़ार साल की बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर टाइमलाइन भी देख लेते हैं। तो हम यहाँ पर बात करेंगे 750 एडी से लेकर 1750 एडी तक के टाइम पीरियड की। और आप एडी को सीई बोल सकते हो, है ना, सीई। तो एडी का मतलब एनो डोमिनी, सीई का मतलब कॉमन एरा, ठीक है, समझ गए ना। ये चीज हम ऑलरेडी देखो सिक्स्थ क्लास की हिस्ट्री में करके आ चुके हैं, अभी रिसेंटली हमने खत्म किया है, राइट। अब हम ना इस पूरी सेवेंथ क्लास की हिस्ट्री में यही टाइमलाइन पढ़ेंगे। तो कौन सी टाइमलाइन हम देखेंगे, 750 से लेकर 1750 एडी तक का जो ये टाइम पीरियड है ना, इस टाइम पीरियड में कितने चेंजेस आए सोशली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, सारे चेंजेस को हम जानेंगे। इसके अलावा हम ना इस टाइमलाइन को अलग-अलग हिस्सों में भी बांट सकते हैं, अलग-अलग हिस्सों में भी डाइसेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि देखो, पहला हम पढ़ सकते हैं इसमें, जैसे कि अगर मैं कहूँ 750 से लेकर 1000 एडी तक के टाइम पीरियड की अगर हम इसमें बात करेंगे तो वो होगा अर्ली मिडिवल पीरियड, ठीक है। मैं यहाँ पर एक टाइमलाइन अच्छे से बना देती हूँ, फिर आपको अच्छे से समझ आएगा। एक सेकेंड, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आप कंफ्यूज हो जाओ, है ना। एक बार मैं इरेज कर दूँ इसको, ठीक है। ये देखो, ये हो गया 750 एडी, ये हो गया 1750 एडी, ठीक है। तो 750 से लेकर ये जो 1000 एडी तक का टाइम पीरियड है, इसको हम कहेंगे अर्ली मिडिवल पीरियड। फिर 1000 एडी से लेकर 1200 एडी तक का जो टाइम पीरियड है, ये होगा राजपूत किंगडम्स का टाइम पीरियड। बहुत फ्लरिश होते हैं राजपूत किंगडम इस टाइम पर। इसके अलावा इसी टाइम पर फॉरेन इन्वेडर्स भी आते हैं जो हमारे यहाँ आकर अटैक करते हैं। फिर आप देखोगे 1200 के बाद 1206 में, 1206 में आप देखोगे 1206 से लेकर लगभग 1526 तक आप यहाँ पर दिल्ली सल्तनत का राज पढ़ोगे। फिर 1526 में पता है सभी को बाबर आता है, है ना। तो बाबर जो है वो लोधी डायनेस्टी को हरा देता है। लोधी डायनेस्टी जैसे ही खत्म होती है तो 1526 से लेकर प्रिसाइजली 1707 तक आप मुगल टाइम पीरियड की बात करोगे। एंड फिर इसी तरीके से हम फिर ब्रिटिशर्स के बारे में आगे बात करते जाएँगे एंड आप एट्थ क्लास में जाकर फिर पूरा ब्रिटिशर्स के बारे में पढ़ोगे। तो इस तरीके से आपको ये प्रॉपर ना टाइमलाइन याद होनी चाहिए, ठीक है।
चलिए अब टॉपिक अपना शुरू करते हैं। कोई भी कंफ्यूजन कहीं पर लगे ना तो मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में बता देना। यहाँ पर देखो ये क्या है, ये है एक मैप। तो यहाँ पर ना सबसे पहले फर्स्ट पैराग्राफ में दो मैप का डिफरेंस दिखाया। मैं आपको ना मैप नंबर टू भी दिखा देती हूँ। ये है मैप नंबर टू, ठीक है, ये देखो ये है मैप नंबर टू। इसके आगे अगर हम देखें तो आगे फिर नया टॉपिक शुरू हो रहा है। तो ये जो map number one and map number two है, इनका हम डिफरेंस जानेंगे। लेकिन सबसे पहले मैप नंबर वन की बात करते हैं, फिर टू की बात करेंगे, फिर इसका डिफरेंस देखेंगे ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाओ बिल्कुल भी, है ना। सो, अगर हम मैप नंबर वन की बात करें तो ये मैप नंबर वन किसने बनाया था? एक अरब ज्योग्राफर थे जिनका नाम था अल इद्रीसी, ठीक है, क्या नाम था? अल इद्रीसी। इन्होंने ये मैप तैयार किया था ट्वेल्थ सेंचुरी में, ठीक है, ट्वेल्थ सेंचुरी में इन्होंने ये मैप तैयार किया था। इस मैप में इन्होंने इंडियन सब कॉन्टिनेंट को दिखाया है। इंडियन सब कॉन्टिनेंट का इन्होंने लैंड एंड सी एरिया दोनों एरियाज दिखाने की कोशिश की है, आप ये देख सकते हो, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं। Take a look at map number one and map number two. तो पहले अगर आपके पास बुक नहीं है तो प्लीज साथ साथ पढ़ते वक्त ना अपनी बुक ओपन रखो। Map number one, map number two को एक बार देखो और उसमें खुद से एक बार डिफरेंस जानने की कोशिश करो। अब देखो मैप नंबर वन की अगर हम बात करें तो ये 1154 सीई में बनाया गया। सीई को हम एडी भी बोल सकते हैं, ध्यान रखना। तो 1154 के टाइम पीरियड की बात हो रही है तो दैट मीन्स ट्वेल्थ सेंचुरी हो गया। और ये बनाया था मैप एक अरब ज्योग्राफर ने जिनका नाम था अल इदरीसी। तो अल इदरीसी ने इंडियन सब कॉन्टिनेंट को इस मैप में दिखाने की कोशिश की है, ठीक है। अगर हम मैप नंबर टू के बारे में बात करें, अभी जो मैंने आपको यहां नीचे दिखाया ये मैप नंबर टू, ये मैप नंबर टू जो है ये बनाया गया था सेवनटीन ट्वेंटीज में और इसको बनाया था एक फ्रेंच कार्टोग्राफर ने। तो फ्रेंच कार्टोग्राफर मतलब वो कहाँ से बिलोंग करते थे? फ्रांस से, ठीक है। जैसे कि इंडिया में रहने वाले लोगों को इंडियन कहते हैं, वैसे ही फ्रांस में रहने वाले लोगों को हम फ्रेंच कह रहे हैं, ओके। तो कंफ्यूज नहीं होना इन चीजों में। अब कार्टोग्राफर का मतलब क्या है? कार्टोग्राफर का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन हु मेक्स मैप, मतलब मैप बनाने वाले लोगों को हम क्या कहते हैं? कार्टोग्राफर कहते हैं, राइट। जैसे कि आपने सिक्स्थ क्लास की हिस्ट्री में स्क्राइब्स के बारे में जाना था ना, वैसे ही अगर हम कार्टोग्राफर की बात करें तो कार्टोग्राफर जो मैप बनाते हैं, स्क्राइब पीपल कौन हो गए? जो लिखना जानते थे, है ना, जो स्क्रिप्टिंग करते थे, ओके।
तो मैप नंबर टू जो है वो एक फ्रेंच कार्टोग्राफर ने बनाया था और ये बनाया था इन्होंने एटीन्थ सेंचुरी में, तो सेवनटीन ट्वेंटीज की यहाँ बात की गई है। The two maps are quite different even though they are of same area. देखो Arab geographer and French cartographer दोनों ने ही इंडियन सब कॉन्टिनेंट का मैप बनाया, मतलब सेम एरिया का मैप बनाया, लेकिन दोनों के मैप में ना आपको काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। अब डिफरेंस की बात करें तो जो ये हमने फर्स्ट मैप जाना, जो कि ये वाला मैप है जिसे अल इदरीसी ने बनाया था, देखो नाम याद होने चाहिए आपको इनके, ठीक है। तो अल इदरीसी के मैप में हम ये देखते हैं कि जहां पर नॉर्थ इंडिया होना चाहिए ना, वहां पर इन्होंने साउथ इंडिया दिखा दिया, एंड श्रीलंका जो कि सदर्न इंडिया के नीचे है और, अ, श्रीलंका को इन्होंने दिखा दिया जो कि एक आइलैंड है, टॉप पर दिखा दिया, एंड इनफैक्ट श्रीलंका जो है बहुत बड़ा भी दिखा दिया इन्होंने, इतना बड़ा आइलैंड थोड़ी ना है श्रीलंका, ये देखो श्रीलंका यहाँ दिखा दिया, राइट। एंड इसके अलावा ये देखो आपको मैं दिखाती हूँ कि क्या अल इदरीसी की गलती थी, बेसिकली गलती इन द सेंस कि इन्होंने जो मैप बनाया उन्होंने कैसे बनाया। देखो यहाँ तो इन्होंने दिखा दिया श्रीलंका, लेकिन अगर आप देखोगे मैप में तो श्रीलंका एक, एक तो इतना बड़ा आइलैंड है नहीं, छोटा आइलैंड है। उसके अलावा श्रीलंका जो है अपने मैप में देखना कि नीचे होता है हमारे इंडिया के बिल्कुल नीचे है ना। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर दिखा दिया सदर्न इंडिया, जबकि यहाँ पर नॉर्दर्न इंडिया होना चाहिए था, नीचे सदर्न इंडिया होना चाहिए था एंड उसके नीचे यहाँ श्रीलंका होना चाहिए था, राइट। तो अल इदरीसी के मैप में हमें ये देखने को मिलता है कि जहां पर नॉर्थ इंडिया होना चाहिए वहां तो इन्होंने साउथ इंडिया दिखा दिया एंड उसी के टॉप में इन्होंने, अ, जो है श्रीलंका दिखा दिया, ठीक है। इसके अलावा अल इदरीसी ने अपने मैप्स में प्लेसेस के नाम भी लिखे, अलग-अलग जगहों के नाम भी लिखे थे, लेकिन किस में लिखे थे? अरेबिक में लिखे थे। तो ये तो जाहिर सी बात है कि अल इदरीसी एक अरब थे, है ना, अरब पीपल थे, तो ऑब्वियसली सी बात है वो अपनी राइटिंग में ही लिखेंगे, अपनी लैंग्वेज में ही लिखेंगे प्लेसेस के नाम भी, तो इन्होंने अरेबिक में लिखे थे नाम। अब यहाँ पर आपको ना कन्नौज की सिग्निफिकेंस पता चलेगी। याद करो मैंने आप लोगों को क्या कहा था सिक्स्थ क्लास की हिस्ट्री में, मैंने आप लोगों को कहा था कि कन्नौज को याद रखना, भर भर के भर भर के हम इसके बारे में बात करेंगे क्लास सेवेंथ में। तो देखो जब अल इदरीसी ने प्लेसेस के नाम लिखे अरेबिक में, तो इन्होंने कन्नौज किस तरीके से स्पेल किया था? इन्होंने कन्नौज को इस तरीके से स्पेल किया था, के की जगह क्यू था, ठीक है। कन्नौज कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। ये छोटे-छोटे क्वेश्चन बड़े ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। कई बार ऐसे ही डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं और ऐसे क्वेश्चन ना मैच द फॉलोइंग में आते हैं कि कौन सा प्लेस कहाँ है, ठीक है। तो कन्नौज है उत्तर प्रदेश में, कन्नौज को लिखा अल इदरीसी ने, जो है कन्नौज लिखा थोड़ा सा अलग तरीके से, जिसमें के और क्यू का आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, और क्योंकि ये अरेबिक नेम है इसीलिए, है ना।
अब यहाँ पर मैप नंबर टू के बारे में बात करते हैं। देखो मैप नंबर जो टू है वो एक फ्रेंच कार्टोग्राफर ने बनाया था, जिनका नाम थोड़ा सा अजीब है, पता नहीं कैसे प्रोनाउंस करेंगे बट मैं बोल देती हूँ। मे बी इनका नाम अगर हम प्रोनाउंस करने पे आए तो ऐसे ही हो सकता है, नोवेम गियम डे आइल, ठीक है। अब आप लोग देख लेना भाई, जिनको फ्रेंच वगैरह आती है तो माफ़ करिएगा, मुझे नहीं आती है तो मुझे ये नहीं पता कि किस तरीके से प्रोनाउंस होगा, राइट। अब चलिए मैप नंबर टू की बात करते हैं। मैप नंबर टू कब बनाया था? तो देखो जब अल इदरीसी ने मैप बनाया ना, उसके 600 इयर्स के बाद मैप नंबर टू बनाया गया, और जिसकी अभी हमने बात की जो कि बनाया था फ्रेंच कार्टोग्राफर ने। तो अब यहां पर आप देखोगे कि अगर हम मैप नंबर टू की बात करें तो हमें काफी ज्यादा चेंजेस देखने को मिलते हैं। This map seems more familiar to us. तो हम ये कह सकते हैं कि फ्रेंच कार्टोग्राफर ने जो ये मैप बनाया ना, ये क्वाइट सिमिलर है जो आज के टाइम पर हम मैप को यूज करते हैं। देखो आप सभी को पता है ये हो गया सदर्न इंडिया है ना, ये वाला पार्ट, राइट। इसके अलावा देखो यहाँ पर ऊपर नॉर्दर्न इंडिया दिखाया है। इसके अलावा देखो श्रीलंका बिल्कुल सही जगह दिखाया है जो कि एक आइलैंड है, ये रहा श्रीलंका, यही होना चाहिए, लेकिन यही श्रीलंका अल इदरीसी ने ऊपर दिखा रखा था टॉप पर। लेकिन अगर हम आज के टाइम पीरियड की बात करें तो आज के टाइम पीरियड में जो हम मैप यूज करते हैं ना, वो कहीं ना कहीं सिमिलर है इसी मैप से। कौन से मैप से? मैप नंबर टू से, जो कि फ्रेंच कार्टोग्राफर ने बनाया था। क्योंकि ये जो फ्रेंच कार्टोग्राफर थे इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से कोस्टल एरियाज को पर्टिकुलरली पूरा डिटेल में दिखाया। This map was used by European sailors and merchants on their voyages. अब देखो यहां पर आता है एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन ये आ जाएगा कि भाई मैप जो बनाए जाते थे इनको यूज कौन करता था? तो ये मैप यूज किए जाते थे सेलर्स और ट्रेडर्स के द्वारा। ट्रेडर्स को ही हम मर्चेंट कहते हैं, जो ट्रेडिंग का काम करते हैं, जो व्यापारी होते हैं। तो जो सेलर्स एंड मर्चेंट होते थे, जब वो कहीं यात्रा करने जाते थे, वॉयेजेस का मतलब यात्रा, तो जब कोई यात्रा करने जाते थे तो वो इन मैप का यूज करते थे। अब लगा लो अगर उनको सात समुंदर पार जाना है तो वो जाएंगे कैसे जब उनको एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता? तो वो मैप के जरिए जाया करते थे, मैप की हेल्प से उनको लोकेशन पता चल जाया करती थी, ठीक है। इसके अलावा मैंने आप लोगों को ये भी बता दिया कि कन्नौज के बारे में आपको ध्यान रखना है। हम हर्षवर्धन के टाइम पीरियड से इसको पढ़ते आ रहे हैं, उससे पहले से भी, बल्कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर था। इसके अलावा आप लोगों को मैं एक और बात बता दूं, कन्नौज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर, चलो इसी मैप में थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि कन्नौज यहाँ कहीं पड़ेगा। तो इस साइड वाला, गुजरात साइड वाले जो, जो किंगडम थे, सदर्न किंगडम जो थे, इसके अलावा ईस्टर्न किंगडम जो थे, सभी जो है ना कन्नौज को अपने अंडर करना चाहते थे। कन्नौज को लेकर तो बहुत लड़ाइयाँ हुई हैं, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है।
तो अगर हम यहाँ पर डिफरेंस देखें तो मैं यहाँ पर आपको एक छोटा सा डिफरेंस बता देती हूँ दोनों कार्टोग्राफर के बीच में। तो जो अरब कार्टोग्राफर थे इन्होंने साउथ इंडिया को वहाँ दिखाया जहाँ पर नॉर्थ इंडिया होना चाहिए था। इसके अलावा श्रीलंका बॉटम में होना चाहिए था, बट इन्होंने टॉप में दिखाया, राइट। अगर हम फ्रेंच कार्टोग्राफर की बात करें तो इन्होंने मैप जो दिखाया था ना वो काइंड ऑफ सिमिलर है जो आज के टाइम पर हम मैप यूज करते हैं, थोड़ा बहुत फैमिलियर है, ठीक है। तो मतलब जो आज के टाइम पर हम मैप यूज करते हैं उससे थोड़ा सा सिमिलर है। इसके अलावा फ्रेंच कार्टोग्राफर ने क्या करा, इन्होंने ना कोस्टल एरियाज को बड़े डिटेल में दिखाया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। कोस्टल एरियाज का मतलब क्या हुआ, जो कोस्ट वाला एरिया हो गया है ना, समुद्री किनारे जो हो गए। तो देखो इन्होंने कोस्टल एरियाज पता है क्यों दिखाया था, क्योंकि क्या होता था कि जब ट्रेडिंग करनी होती थी सेलर्स को, मर्चेंट्स को, तो वो कोस्टल एरियाज से ही आया जाया करते थे। तो इसीलिए सेलर्स एंड जो मर्चेंट्स थे वो इन मैप को यूज किया करते थे, और उन्होंने इन फ्रेंच कार्टोग्राफर के मैप को इसीलिए यूज किया था क्योंकि इसमें कोस्टल एरिया दिखाया गया। तो अगर कहीं एक जगह से दूसरी जगह जाना है सात समुंदर पार, तो वो कोस्टल एरिया से जाते थे, फिर आगे तो जमीन जब पड़ जाएगी तो वो पैदल पैदल निकल लेंगे, राइट। सो कहने का मतलब ये है कि फ्रेंच कार्टोग्राफर ने कोस्टल एरियाज को बहुत डिटेल में दिखाया क्योंकि कोस्टल एरियाज से क्या होती थी, ट्रेडिंग में हेल्प होती थी, राइट। तो ये छोटा सा स्मॉल डिफरेंस आपको ध्यान में रखना है। Equally important is the fact that science of cartography differed in two period. देखो हमने जब अरब एंड फ्रेंच कार्टोग्राफर के बारे में अभी जाना तो हमें ये भी जानने को मिलता है कि दोनों के टाइम पीरियड अलग थे। तो अलग-अलग टाइम पीरियड में हमें अलग-अलग कार्टोग्राफी की साइंस देखने को मिलते हैं। मतलब दोनों का कार्टोग्राफी बनाने का जो तरीका था, जो साइंस थी बिहाइंड मेकिंग द मैप, दोनों की अलग-अलग थी, इसीलिए हमें डिफरेंस भी देखने को मिलता है। तो जब भी अगर Historians पास्ट डॉक्यूमेंट को, मैप को एंड टेक्स्ट को पढ़ने की कोशिश करे तो Historians को थोड़ा सा सेंसिटिव होना चाहिए to different historical backgrounds, the context in which information about the past was produced. अब देखो ये लाइन का मतलब क्या है कि Historians ना जब डॉक्यूमेंट पढ़ते हैं, मैप्स जानने की कोशिश करते हैं, टेक्स्ट पढ़ते हैं, तो Historians को थोड़ा सा सेंसिटिव होना चाहिए towards this different historical background. Reason being कि अलग-अलग टाइम पीरियड में जैसे हमने ये देखा कि मैप बनाने का तरीका अलग-अलग था, उसी तरीके से अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग टर्म्स को यूज किया जाता था, हर टर्म्स के फिर मीनिंग भी चेंज होते रहते थे, राइट। तो इवोल्यूशन होता रहा टाइम टू टाइम। तो अलग-अलग पीरियड में हमें क्या देखने को मिलता है कि लोगों के अलग-अलग पर्सपेक्टिव थे। तो Historians को हमेशा डॉक्यूमेंट, मैप एंड टेक्स्ट पढ़ते वक्त ये ध्यान रखना चाहिए कि अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग पर्सपेक्टिव होने की वजह से डिफरेंस देखने को मिलते हैं। तो इसीलिए Historians को हमारे सामने एक न्यूट्रल चीज रखनी चाहिए।
राइट। एक न्यूट्रल तरीके से हिस्ट्रीज को हमारे सामने रखना चाहिए। तो इस तरीके से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए Historians को कि अलग-अलग टाइम पीरियड को अच्छे से एनालाइज करें, राइट, एंड इसके अलावा उसी न्यूट्रल तरीके से हमें पेश करें। तो ये Historians को थोड़ा सा सेंसिटिव होना चाहिए क्योंकि अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग पर्सपेक्टिव होते हैं लोगों के। अब नेक्स्ट वाला पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे एंड ऐसे ही हम अलग-अलग टॉपिक को अलग-अलग वीडियोस में कंप्लीट करते चलेंगे। एंड जब हर एक चैप्टर के सभी पार्ट्स या सभी टॉपिक्स कंप्लीट हो जाएंगे ना, उन सभी टॉपिक्स को मैं असिमिलेट करके एक वीडियो में प्रेजेंट कर दूंगी ताकि आप लोगों को बार-बार ना ढूंढने की परेशानी ना हो एंड टाइम पर रिवीजन भी हो जाए। इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम Instagram पर जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम Instagram की आईडी एंड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड इनका Username आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and I wish you all the best. Keep learning और अपने कोई डाउट हैं तो उनको भी आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। Thank you. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. तो अभी तक हमने इस चैप्टर में अरब एंड फ्रेंच कार्टोग्राफर के बारे में बात की। अब हम बात करेंगे about the new and old terminologies के बारे में। सो Terminologies का मतलब होता है ऐसी टर्म्स जो किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट, एरिया या एक प्रोफेशन को दिखाने के लिए यूज की जाती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप ये देख रहे हो, ये है एक टर्म। क्या है ये? हिंदुस्तान। तो अगर हम इस टर्म को यूज करते हैं तो हमारे माइंड में एकदम से क्या आता है कि हम भारत की बात कर रहे हैं। तो हिंदुस्तान किसको रेफर कर रहा है? भारत को। तो ऐसे ही Terminologies जो होती हैं वो ऐसी टर्म होती हैं जो एक you know एक वाइड पर्सपेक्टिव को शो करती हैं या वाइड चीज को शो करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस टॉपिक में हम ये जानेंगे कि विद टाइम पीरियड किस तरीके से Terminologies में चेंजेस आए। तो हम ओल्ड एंड New दोनों ही Terminologies के बारे में बात करेंगे। If the context in which information is produced changes with time, then what about language and meanings? हम ये देख रहे हैं कि विद टाइम पीरियड अगर इंफॉर्मेशन में चेंज आए हैं तो क्या लैंग्वेज एंड उनके मीनिंग्स में भी चेंज आए हैं। देखो इस बात का मतलब क्या है? इस बात का मतलब ये है कि जैसे जैसे टाइम बीतता गया ग्रेजुअली हमें ये देखने को मिला कि टाइम के साथ साथ इंफॉर्मेशन चेंज हुई। इसके अलावा टाइम के साथ साथ लैंग्वेज में भी चेंजेस देखने को मिले। इसके अलावा जो भाषा बोली जाती थी उनके मीनिंग्स में भी चेंजेस देखने को मिले। और इन सभी का एग्जाम्पल यहाँ पर बताया हुआ है NCERT में। आगे बात करते हैं हिस्टोरिकल रिकॉर्ड। सबसे पहले तो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स का मतलब समझो। हिस्टोरिकल का मतलब क्या है? पास्ट हिस्ट्री। रिकॉर्ड का मतलब क्या है? रिटर्न डॉक्यूमेंट, ठीक है। रिटर्न डॉक्यूमेंट को हम क्या कहते हैं? रिकॉर्ड्स कहते हैं।
अब एक चीज़ और मैं यहाँ पर एडिशनली बता दूँ कि अगर हम मिडिवल टाइम पीरियड की बात करें तो मिडिवल टाइम पीरियड क्या, कौन सा टाइमलाइन हुआ? 750 से लेकर 1750 तक का टाइम पीरियड। इस मिडिवल टाइम पीरियड में सबसे ज़्यादा टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स लिखे गए थे। रीज़न क्या है? उसके पीछे रीज़न है पेपर का इन्वेंशन। सेवेंथ सेंचुरी में पेपर का इन्वेंशन हो गया था चाइना में, तो पेपर जो है वो चीप मात्रा पे, लाइक चीपेस्ट रेट पर मिलते थे और भरपूर मात्रा में मिलते थे। तो इसीलिए जो है, टेक्सचुअल रिकॉर्ड सबसे ज़्यादा मिडिवल टाइम पीरियड में लिखे गए थे। तो जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स थे वो अलग-अलग लैंग्वेजेस में एग्जिस्टेड थे, जैसे कि कुछ पर्शियन में थे, कुछ प्राकृत में थे, कुछ चाइनीज लैंग्वेज में थे। सो अलग-अलग लैंग्वेजेस में हमें हिस्टोरिकल रिकॉर्ड देखने को मिले, इसके अलावा संस्कृत में भी देखने को मिले। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि विद टाइम पीरियड उनमें भी चेंजेस आए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम मिडिवल पर्शियन की बात करें तो मिडिवल पर्शियन मतलब वो भाषा जो मिडिवल टाइम पीरियड में बोली जाती थी, एंड पर्शियन तो आज भी बोली जाती है, तो आज बोली जाने वाली पर्शियन को हम मॉडर्न पर्शियन कहते हैं। मिडिवल टाइम पीरियड में बोले जाने वाली इस भाषा को हम मिडिवल पर्शियन कहते हैं। तो हम ये देखते हैं कि एक ही लैंग्वेज में कितना डिफरेंस है कि मिडिवल पर्शियन जो है वो मॉडर्न पर्शियन से बिल्कुल अलग है। एंड अलग किस मामले में है? दोनों की ग्रामर अलग है, वोकैबुलरी अलग है, एंड नॉट ओनली दिस बल्कि जो वर्ड्स के मीनिंग है ना वो भी विद टाइम पीरियड चेंज हुए हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, आपको ध्यान रखना है कि विद टाइम पीरियड में बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। देखो अभी हमने ऊपर वाले पैराग्राफ में लैंग्वेज का एग्जाम्पल पढ़ा कि किस तरीके से लैंग्वेजेस में चेंजेस आए। अब हम जानेंगे कि किस तरीके से Terminologies में चेंज आए। तो अगर हम इस टर्म की बात करें हिंदुस्तान की, तो आज के टाइम पर हिंदुस्तान को हम पूरे इंडिया के लिए यूज करते हैं, which is the modern nation state. ठीक है, आज के टाइम पर हिंदुस्तान वर्ड हम पूरे भारत के लिए यूज करते हैं एंड सभी भारतवासियों के लिए हम हिंदुस्तानी वर्ड यूज करते हैं, राइट। लेकिन क्या आपको पता है कि ये जो हिंदुस्तान टर्म है पहले ये पूरे भारत के लिए यूज नहीं होता था, बल्कि किसी स्पेसिफिक एरिया के लिए यूज होता था। अब आइए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। अगर हम थर्टींथ सेंचुरी की बात करें तो थर्टींथ सेंचुरी में एक क्रॉनिकलर थे जिनका नाम था मिन्हाज ए सिराज। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना कि थर्टींथ सेंचुरी में एक क्रॉनिकलर थे जिनका नाम था मिन्हाज ए सिराज। ये पर्शियन लैंग्वेज में लिखते थे। तो क्रॉनिकलर का मतलब समझो सबसे पहले। देखो क्रॉनिकलर, तो क्रॉनिकलर क्या होते हैं कि ये इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट्स को लिखते हैं, लेकिन एक प्रॉपर ऑर्डर में, प्रॉपर क्रोनोलॉजी में, ठीक है, प्रॉपर डेट वाइज। जैसे कि राजा का जन्म कब हुआ, ठीक है, कब उसकी शादी हुई, कब वो गद्दी पर बैठा, when he occupied the throne, ठीक है, फिर उसके बाद कब उसको बेटा हुआ, कब राजा की डेथ हुई, कब उसका बेटा जो है वो गद्दी पर बैठा। तो कहने का मतलब है कि जो क्रॉनिकलर होते हैं ना वो इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट्स को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में तैयार करते हैं, उसका रिकॉर्ड तैयार करते हैं। एंड एक चीज और बता दूं, इसमें फाइट्स के बारे में भी लिखा जाता है कि राजा ने कौन-कौन सी फाइट्स लड़ी थी, किन-किन में वो जीता था। तो ये काम होता है क्रॉनिकलर का। सो मिनाज सिराज जो है उन्होंने हिंदुस्तान टर्म को यूज किया था, लेकिन पूरे भारत के लिए यूज नहीं किया। इन्होंने किस एरिया के लिए हिंदुस्तान टर्म को यूज किया? इन्होंने कहा कि जो पंजाब का एरिया है एंड जो हरियाणा वाला एरिया है एंड इसके अलावा जो गंगा यमुना दोआब एरिया है, मतलब गंगा और यमुना के बीच का जो लैंड एरिया है, इन, अ, एरिया के लिए मिनाज सिराज ने हिंदुस्तान टर्म को यूज किया था। ध्यान रहेगा कि मिनाज सिराज ने हिंदुस्तान टर्म को पूरे भारत के लिए यूज नहीं किया, बल्कि ये कहा इन्होंने कि पंजाब, हरियाणा एंड इसके अलावा गंगा यमुना नदी के बीच का जो लैंड एरिया है, ये एरिया हिंदुस्तान है। ओके, तो एक एग्जाम्पल हमने हिंदुस्तान का क्या पढ़ा, मिनाज सिराज वाला। He used the term in political sense for lands that were a part of dominions of the Delhi Sultan. तो अगर हम टू बी वेरी प्रिसाइज बात करें तो इनका कहने का मतलब ये था कि वो लैंड एरिया जो दिल्ली सुल्तान के अंडर आता है वही लैंड एरिया हिंदुस्तान कहलाता है। ठीक है, देखो अब इस बात से आप क्या समझे कि मिनाज सिराज ने ये कहा वो सारा एरिया जो दिल्ली सुल्तान के अंडर आता है वही एरिया हिंदुस्तान है। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि क्या दिल्ली सुल्तान का जो एरिया था क्या वो फिक्स था? नहीं, वो फिक्स नहीं था। जिस तरीके से दिल्ली सुल्तान की टेरिटरी बढ़ती गई वैसे वैसे हिंदुस्तान टर्म भी शिफ्ट होता गया उन सभी एरियाज के लिए। ठीक है, तो जो दिल्ली सल्तनत है ना, इन्होंने अपनी टेरिटरीज को एक्सटेंड करने की कोशिश की थी, वॉर करते और उस टेरिटरी को ये अपने अंडर कैप्चर कर लेते। तो जैसे जैसे जो जो एरिया दिल्ली सल्तनत के अंडर आता उसके लिए हिंदुस्तान टर्म यूज किया था। But this term never included South India. ध्यान रखना कि इस टर्म में कभी भी साउथ इंडिया को इंक्लूड नहीं किया था और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अभी हमने पहले एग्जाम्पल में मिनाज सिराज की बात की थी जिसमें हमने थर्टीन सेंचुरी के बारे में बात की। अब हम बात करते हैं बाबर के बारे में। बाबर कब आया था? अर्ली सिक्सटींथ सेंचुरी में। तो अगर प्रिसाइज मैं डेट बताऊं तो 1526 में बाबर आया। इन्होंने लोदी डायनेस्टी के लास्ट रूलर को हरा दिया था बाबर ने। तो जो बाबर है जो अर्ली सिक्सटीन सेंचुरी में आए, इन्होंने भी हिंदुस्तान टर्म को यूज किया था। अब इन्होंने हिंदुस्तान टर्म किसके लिए यूज किया? इन्होंने कहा कि ये जो सब कॉन्टिनेंट है, यहाँ की ज्योग्राफी, यहाँ का जो फोना है, फोना का मतलब होता है एनिमल से रिलेटेड, एंड जो यहाँ पर रहने वाले लोगों का कल्चर है, ये हिंदुस्तान है। ठीक है, क्या समझे कि बाबर ने कहा कि इस सब कॉन्टिनेंट का जो ज्योग्राफिकल है, ज्योग्राफिकल एरिया, जो फोना हो गया, एंड जो यहाँ रहने वाले लोगों का कल्चर है वो है हिंदुस्तान।
एंड इसी सेम तरीके से हिंद वर्ड को यूज किया आगे जाकर फोर्टीन्थ सेंचुरी के पोइट ने, जिनका नाम था आमिर खुसरो। आमिर खुसरो के बारे में आप पढ़ेंगे क्योंकि आमिर खुसरो जो हैं ये दिल्ली सल्तनत के टाइम पीरियड में कोर्ट पोइट थे एंड आप खलजी डायनेस्टी में इनको पढ़ोगे, ठीक है। तो जो आमिर खुसरो थे ये फोर्टीन सेंचुरी से बिलोंग करते हैं, तो आमिर खुसरो ने भी हिंद वर्ड का यूज किया था इन द सेम वे जैसे बाबर ने यूज किया। तो हमने यहाँ पर तीन एग्जाम्पल देखे, एक तो मिनाज सिराज का। तो मिनाज सिराज ने क्या कहा कि वो एरिया जो दिल्ली सल्तनत के अंडर आता है वही हिंदुस्तान है। दूसरा, अच्छा हाँ, अब कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे कि मैम फिर यहाँ पर गंगा, यमुना, पंजाब, हरियाणा ये एरिया क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि ये सारा एरिया दिल्ली सल्तनत के अंडर था, ठीक है, ध्यान रखना। फिर दूसरा हमने बाबर का एग्जाम्पल पढ़ा। बाबर ने जो हिंदुस्तान टर्म है वो यूज किया यहाँ के सब कॉन्टिनेंट के ज्योग्राफी, फोना एंड यहाँ के जो रहने वाले लोग हैं उनके कल्चर के लिए। फिर तीसरा एग्जाम्पल हम क्या देख रहे हैं कि फोर्टीन सेंचुरी में आमिर खुसरो जो पोइट थे उन्होंने भी हिंदुस्तान टर्म को यूज किया था but in a similar way जैसे बाबर ने यूज किया। अब आगे बात करते हैं, while the idea of geographical and cultural entity like India did exist, but the term Hindustan did not carry the political and national meaning which we associate with it today. देखो इस लाइन का मतलब क्या है कि जब ये लोग यहाँ आए थे ना, जैसे कि बाबर हो गया, आमिर खुसरो हो गया एंड इसके अलावा जो अदर, अ, क्रॉनिकलर यहाँ पर आए हुए थे, अब जब ये इस टाइम पर आए थे उस टाइम पर, अ, जो ये, अ, ज्योग्राफिकल या कल्चरल एंटिटी वाला इंडिया है वो एग्जिस्ट तो करता था, मतलब उस टाइम पर सिर्फ ज्योग्राफिकल एंड कल्चरल एंटिटी वाला इंडिया एग्जिस्ट करता था, ना कि पॉलिटिकल एंड नेशनल मीनिंग वाला, right. Political and national meaning वाला जो इंडिया है वो कब एग्जिस्ट हुआ? जब ब्रिटिशर्स का टाइम आया, जब हमने आज़ादी की मांग की, हमने फ्रीडम स्ट्रगल किया। तो ये फ्रीडम स्ट्रगल करना, अपने देश के लिए आवाज़ उठाना, अपने देश को एक सोवरेन स्टेट बनाने के लिए आवाज़ उठाना, ये हो गया पॉलिटिकल एंड नेशनल मीनिंग, ठीक है। लेकिन अगर हम इस टाइम पीरियड की बात करें, ब्रिटिशर से पहले के टाइम पीरियड की हम बात करें, तो इस टाइम पीरियड में हमने कभी भी हिंदुस्तान टर्म के साथ पॉलिटिकल एंड नेशनल मीनिंग नहीं जोड़ा। सिर्फ ये जो टर्म है ये लिमिटेड थी to, uh, to, uh, only to the geographical and cultural entity. तो ऑल एंड ऑल आपको ये ध्यान रखना है कि इस टाइम पीरियड में ऐसा थोड़ी ना था कि एक देश बना हुआ था, उस देश के लिए लोग लड़ाई कर रहे थे, नहीं, ऐसा नहीं था। तो ये जो पॉलिटिकल एंड नेशनल मीनिंग है ये तो बहुत बाद में आया था, राइट। इस टाइम पर तो छोटे-छोटे किंगडम में बटा हुआ था इंडिया, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं।
Historians today have to be careful about the terms they use because they meant different in the past. देखो Historians को ना हमेशा Terminologies या हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स या इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते वक्त थोड़ा सा सेंसिटिव होना चाहिए, थोड़ा सा केयरफुल भी होना चाहिए। क्यों? क्योंकि विद टाइम पीरियड हमें ये देखने को मिला कि Terminologies में, लैंग्वेज में, उनके मीनिंग में बहुत सारे चेंजेस आए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम फॉरेनर वर्ड की बात करें, ये एक टर्म हो गया, ठीक है। फॉरेनर टर्म की अगर हम बात करें तो इस टर्म को आज के टाइम पर हम किसके लिए यूज करते हैं? आज के टाइम पर हम उन लोगों के लिए फॉरेनर वर्ड को यूज करते हैं जो भारत से बिलोंग नहीं करते, जो दूसरे देश से हैं। लेकिन क्या पहले ऐसा था? नहीं, पहले फॉरेनर टर्म का मतलब कुछ और होता था। अब देखते हैं कि क्या होता था, आगे बढ़ते हैं। It is use today to mean someone who is not an Indian. तो फॉरेनर टर्म को आज के टाइम पर हम यूज करते हैं उन लोगों के लिए जो इंडियन नहीं है, जो इंडिया से बिलोंग नहीं करते, है ना। बट अगर हम मिडिवल टाइम पीरियड की बात करें तो मिडिवल टाइम पीरियड में फॉरेनर वर्ड एक स्ट्रेंजर के लिए भी यूज किया जाता था। अब ये स्ट्रेंजर आपके देश का हो उसके लिए भी, मतलब देखो जैसा कि मैंने कहा कि उस टाइम पर इंडिया थोड़ी ना ऐसे एक यू नो एक देश बना हुआ था, छोटे-छोटे किंगडम थे। तो शहर में रहने वाले लोग गांव में रहने वाले लोगों को, गांव में रहने वाले लोग शहर में रहने वाले लोगों को अजनबी बोलते थे। अजनबी को ही क्या बोला जाता था? फॉरेनर बोल दिया जाता था। सो ये जो टर्म है फॉरेनर, ये स्ट्रेंजर के लिए यूज किया जाता था who appeared say in a given village, someone who was not a part of the society और कल्चर। मतलब उन लोगों के लिए फॉरेनर टर्म यूज किया जाता था पहले कि जो अगर कोई सेम कल्चर से ना हो, सेम सोसाइटी से ना हो, उन्हें फॉरेनर बोला जाता था, राइट। मतलब एक ही देश में रहने वाले लोग हैं, अलग-अलग शहर से हैं, या ये कह लो अलग-अलग कल्चर से हैं, उनके लिए भी फॉरेनर वर्ड यूज किया जाता था। लेकिन आज के टाइम पर हम फॉरेनर वर्ड यूज करते हैं उन सभी लोगों के लिए जो इंडियन नहीं हैं। तो हमने क्या देखा कि विद टाइम पीरियड ये जो टर्म है ना फॉरेनर, इसका मतलब बदल गया है ना। फॉरेनर वर्ड का मतलब हिंदी में होता है परदेसी एंड पर्शियन में होता है अजनबी। तो कई बार ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ध्यान रखना। A city dweller therefore might have been regarded a forest dweller as foreigner. Dweller का मतलब होता है रहने वाला, तो सिटी ड्वेलर का मतलब वो हुआ जो शहर में रहने वाला है, फॉरेस्ट ड्वेलर का मतलब वो हुआ जो लोग, अ, फॉरेस्ट एरिया में रहते हैं, ठीक है। तो फॉरेनर टर्म जो है पहले के टाइम पर यूज किया जाता था उन लोगों के लिए जो अलग-अलग एरिया में रहते हैं, जैसे कि एक सिटी ड्वेलर के लिए एक फॉरेस्ट ड्वेलर फॉरेनर हो गया। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, कि अगर हम दो ऐसे पेजेंट की बात करें, दो ऐसे किसानों की बात करें जो सेम गांव में रहते हैं, तो वो एक दूसरे को फॉरेनर नहीं बोलते थे, चाहे उनका भले ही रिलीजियस या फिर कास्ट बैकग्राउंड अलग क्यों ना हो। तो ध्यान रखना कि सेम सोसाइटी या सेम गांव या सेम शहर के लोगों को ये लोग फॉरेनर नहीं बोलते थे, चाहे भले ही इनका एक दूसरे से फिर रिलीजियस या कास्ट बैकग्राउंड बिल्कुल डिफरेंट हो। बस फॉरेनर वर्ड ये उन लोगों के लिए बोलते थे जो, अ, बाहर का था, ठीक है, जैसे शहर और गांव का हो गया, ठीक है। इसके अलावा जैसे एक आगरा में हो गया, एक दिल्ली में हो गया, तो एक दूसरे के लिए ये फॉरेनर होते थे पहले। इस तरीके से यहाँ पर समझाया गया है। लेकिन एक गांव में रहने वाले लोग एक दूसरे को फॉरेनर नहीं बोलते थे, ठीक है। तो I hope आपको ये वाला टॉपिक अब समझ आया होगा। अब ये जो नेक्स्ट वाला पार्ट है ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करते रहिए। I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video. इसके अलावा टेलीग्राम, Instagram पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। Thank you. Hello everyone, I am priyankagaurr. Welcome back to my channel Learning with Pace. अभी हम लोग बात करेंगे about the historians and their sources के बारे में। देखो, Historians का एंड Sources का मतलब क्या होता है, पहले तो इनका मीनिंग जानो। Historians का मतलब है कि वो लोग जो पास्ट हिस्ट्री के बारे में स्टडी करते हैं एंड इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं, ठीक है। पास्ट हिस्ट्री के बारे में स्टडी करके इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। तो Historians इन पास्ट हिस्ट्रीज के बारे में किन चीज़ों को स्टडी करते हैं, किन चीज़ों के थ्रू ये इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं, उन्हीं को हम Sources कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो एग्जाम की तैयारी करते वक्त आप किन साइट्स का यूज़ कर रहे हो, किन बुक्स का यूज़ कर रहे हो, किस यूट्यूब चैनल का यूज़ कर रहे हो, वही सब आपका क्या कहलाता है, वही सब आपका कहलाता है सोर्स। तो मतलब आपने अलग-अलग Sources से एग्जाम की तैयारी की। So in the same way Historians भी अलग-अलग Sources को रेफर करते हैं एंड पास्ट हिस्ट्रीज के बारे में इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। आई बात समझ में? चलिए अब आगे देखते हैं। Historians use different type of sources to learn about the past. Historians ना पास्ट के बारे में जब स्टडी करते हैं तो वो अलग-अलग Sources को, डिफरेंट डिफरेंट Sources को रेफर करते हैं, उन अलग-अलग Sources को पढ़ते हैं, तब जाकर ये इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। लेकिन अब क्वेश्चन आगे ये आ जाता है कि Historians अलग-अलग Sources को क्यों पढ़ते हैं, अलग-अलग Sources को क्यों रेफर करते हैं, इसके पीछे रीजन क्या है? देखो, इसके पीछे रीजन एक तो ये है पीरियड ऑफ देयर स्टडी, मतलब ये डिपेंड करता है कि Historians किस पीरियड के बारे में स्टडी कर रहे हैं। फिर दूसरा ये भी डिपेंड करता है नेचर ऑफ देयर इन्वेस्टिगेशन, कि वो किस चीज के बारे में पता लगाना चाहते हैं। जैसे कि क्या वो किंग के बारे में पता लगाना चाहते हैं, या फिर हिस्टोरियंस सेजेस के बारे में पता लगाना चाहते हैं, या Historians मंक्स के बारे में पता लगाना चाहते हैं, या Historians ऑर्डिनरी पीपल के बारे में पता लगाना चाहते हैं, या फिर लैंग्वेज के बारे में पता लगाना चाहते हैं। सो, अलग अलग जो है नेचर पर डिपेंड करता है कि किस तरीके की इन्वेस्टिगेशन होगी, किस तरीके के Sources को रेफर किया जाएगा। ठीक है, अब मैं ना इस चीज को थोड़ा सा और डिटेल में समझाती हूँ आपको ना बहुत सारी चीजें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। देखो, होता ये था कि अलग-अलग पीरियड में अलग-अलग चीजें प्रेवेलेंट थी। किसी टाइम पीरियड में तो आप ये देखोगे कि कोइंस बहुत ज्यादा प्रचलित थे, ठीक है, कोइंस बहुत ज्यादा प्रिवेलेंट थे। किसी पीरियड में आप देखोगे कि इंस्क्रिप्शन से हमें Sources पता चलते हैं। किसी पीरियड्स में आप देखोगे कि हमें, अ, जो है प्रशस्ति से हमें पता चलता है राजा के बारे में। इसके अलावा हमें कुछ पीरियड्स में एपिक्स एंड प्लेज के थ्रू पता चलता है। ठीक है, सो ये हो गई, अ, टाइम टू टाइम पीरियड की बात कि अलग-अलग पीरियड में हमें अलग-अलग चीजें देखने को मिली, तो इसीलिए Historians अलग-अलग इन Sources को रेफर करते हैं, तब जाकर ये पास्ट के बारे में इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। दूसरा ये है कि भाई इन्वेस्टिगेशन का नेचर क्या है। अगर सपोज करो Historians को राजा के बारे में पता करना है कि भाई राजा का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, राजा ने कितनी लड़ाइयां लड़ी, तो इसके लिए राजा क्या करेगा, इंस्क्रिप्शन, सॉरी, इसके लिए Historians क्या करेंगे, Historians राजा के बारे में पता लगाने के लिए इंस्क्रिप्शन पढ़ेंगे, प्रशस्ति देखेंगे, कोइंस के बारे में पढ़ेंगे, तब जाकर उनको पता लगेगा राजा की लाइफ के बारे में, उसके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। और अगर सपोज करो इन्वेस्टिगेशन का नेचर ये है कि भाई Historians को अभी ऑर्डिनरी पीपल के बारे में पता करना है, तो वो ऑर्डिनरी पीपल के बारे में पता करेंगे प्लेज के थ्रू। इसके अलावा सेजेस के बारे में, मंक्स के बारे में पता करना है तो वो अलग-अलग चीजों को रेफर करेंगे, राइट। भगवान के बारे में पता करना है कि भाई उस टाइम पर लोग किन भगवानों की पूजा किया करते थे, ठीक है, तो लोगों के रिलीजियस बिलीफ क्या थे, तो एपिक्स पढ़े जाएंगे। इसके अलावा, अ, जो प-, पुराणाज है उनको पढ़ा जाएगा, ठीक है, वेदास को पढ़ा जाएगा। सो कहने का मतलब है कि अलग-अलग चीजों के बारे में अलग-अलग Sources से पता चलता है। सो इसीलिए Historians अलग-अलग Sources को पढ़ते हैं, तब जाकर इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने क्लास सिक्स्थ में दो रूलर के बारे में पढ़ा, एक तो गुप्ता डायनेस्टी एंड एक हर्षवर्धन डायनेस्टी। देखो, गुप्ता डायनेस्टी में हमने ये देखा कि समुद्रगुप्त के बारे में हमें कोइंस के थ्रू पता चलता है, प्रशस्ति के थ्रू पता चलता है। अब कोइंस के थ्रू हमें ये पता चलता है कि समुद्रगुप्त जो ऐसे राजा थे वीणा बजाया करते थे, क्योंकि उनकी ये पिक्चर जो है वो कोइंस पर छापी हुई है। तो हमें ये कोइंस देखकर पता चलता है उस टाइम पे कि भाई समुद्रगुप्त अपने टाइम पर वीणा बजाते थे। तो आप क्या समझे कि गुप्ता डायनेस्टी में अगर हम समुद्रगुप्त की बात करें तो हमें उनके बारे में कोइंस एंड प्रशस्ति से पता चलता है। हर्षवर्धन की बात करें तो हर्षवर्धन के बारे में हमें प्रशस्ति से पता चलता है। So in the same way same बात यहाँ कही गई है जो मैंने अभी आपको समझाई कि अलग-अलग टाइम पीरियड में हमें अलग-अलग Sources देखने को मिले, तो Historians हमेशा अलग-अलग Sources को पढ़ते हैं एंड उनसे फिर इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। इस बुक में आप रफली 1000 ईयर्स के बारे में जानोगे, जैसे कि 700 एडी से लेकर 1750 एडी। एंड इस चैप्टर की शुरुआत में मैंने आपको सेवनटीन, सॉरी, 750 से लेकर 1750 एडी तक का टाइम पीरियड बताया था। ये भी करेक्ट है एंड ये भी करेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट पैराग्राफ में देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है। You will notice some continuity in sources used by historians for the study of this period. तो मिडिवल पीरियड के बारे में पता लगाने के लिए Historians ने कुछ Sources को तो कंटिन्यू रखा था। तो किन किन Sources पर ये रिलाय करते थे? रिलाय का मतलब होता है विश्वास। तो ये किन Sources पर रिलाय करते थे? एक तो है कॉइन्स, एक है इंस्क्रिप्शंस एंड एक है architecture and then textual records. तो ये अलग-अलग ये जो Sources थे इन पर ये रिलाय किया करते थे एंड इनको पढ़कर जांच परख के तब ये इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते थे। लेकिन मिडिवल पीरियड में भले ही हम ये देख रहे हैं कि Historians coins, inscription, architecture and textual records को पढ़कर समझकर तब इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते थे, बट मिडिवल पीरियड में हमें कुछ चीज़ों में डिसकंटिन्यूटी भी देखने को मिलती है, क्योंकि इस टाइम पीरियड में हुआ ये कि नंबर ऑफ वैरायटी में टेक्सचुअल रिकॉर्ड लिखे गए थे। एंड नंबर ऑफ वैरायटी में टेक्सचुअल रिकॉर्ड इसलिए लिखे गए क्योंकि सेवेंथ सेंचुरी में पेपर का इन्वेंशन हुआ एंड पेपर जो था वो बहुत ही चीपर रेट पर मिलता था एंड पेपर इजीली अवेलेबल था। तो इसीलिए हमें ये देखने को मिलता है कि मिडिवल टाइम पीरियड में पेपर का इस्तेमाल बहुत किया गया, बहुत सारे जो है मैन्युस्क्रिप्ट लिखे गए, कॉपीड मैन्युस्क्रिप्ट लिखे गए एंड पेपर पर बहुत सारे टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स लिखे गए। एंड रीजन क्या था कि पेपर का इन्वेंशन हो गया था, ऊपर से पेपर इजीली अवेलेबल भी हो गया था एंड चीपर रेट पर भी मिलता था। तो हम ये देख रहे हैं कि इस टाइम पीरियड में ना Historians को बहुत सारे Sources में डिसकंटिन्यूटी करनी पड़ी, रीजन बीइंग क्योंकि उनको बहुत सारे टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स मिले मिडिवल टाइम पीरियड के, ठीक है। अब हम यहाँ पर पेपर की वैल्यू देखेंगे, पेपर की कीमत के बारे में जानेंगे और यहाँ पर हम दो सिनेरियोज को पढ़ेंगे। In the middle of thirteen century a scholar wanted to copy a book. तो थर्टीन सेंचुरी के मिडल टाइम पीरियड की अगर हम बात करें तो एक स्कॉलर थे जिनको ना एक बुक को कॉपी करना था।
अब इस टाइम पर प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी, ध्यान रखना, तो कॉपी किया जाता था बाय राइटिंग, ठीक है, खुद से लिखना पड़ता था। तो ये स्कॉलर जो थे वो एक बुक को कॉपी करना चाहते थे, but he did not have enough paper, लेकिन इनके पास इनफ पेपर नहीं थे जिस पर ये कॉपी कर डालें। तो अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपने एक ऐसी मैन्युस्क्रिप्ट ली जिनकी इनको कोई ज़रूरत नहीं थी, तो उस मैन्युस्क्रिप्ट को इन्होंने धोया, साफ किया, उस पेपर को सुखाया एंड तब जाकर उस पेपर, पेपर को यूज किया। अब अगर हम थर्टीन सेंचुरी के सेंचुरी लेटर की बात करें, फोर्टीन या फिफ्टीन सेंचुरी के टाइम पीरियड की बात करें, तो इस टाइम पीरियड में पेपर इतना इजीली अवेलेबल होता था एंड इतनी अबंडेंट मात्रा में अवेलेबल होता था कि कई बार शॉपकीपर जो है उसी पेपर में लपेट कर खाना वगैरह बांध के दे दिया करते थे कस्टमर्स को। तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हो, यहाँ पर दो सिनेरियोज में देखो पेपर की वैल्यू। एक सिनेरियो ऐसा थर्टीन सेंचुरी के टाइम पीरियड की बात ऐसी कि पेपर अबंडेंट मात्रा में अवेलेबल नहीं था, चीपली अवेलेबल नहीं था, बट उसी के एक सेंचुरी लेटर अगर हम देखें तो पेपर जो था वो सस्ते दामों पर भी बिकता था और भरपूर मात्रा में बिकता था, ठीक है, कि उसको ना सब्जी भाजी लपेटने के लिए भी यूज कर लिया जाता था। ओके, अब आगे हम पेपर की ही बात करेंगे कि पेपर जो है वो इस टाइम पीरियड में इजीली अवेलेबल हो गया था, तो पेपर को किस चीज के लिए यूज किया जाता था। पेपर पर होली टेक्स्ट लिखे जाते थे, मतलब पवित्र ग्रंथ जो है वो लिखे जाते थे। इसके अलावा रूलर्स के क्रॉनिकल्स लिखे जाते थे, मतलब राजा के जो इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट्स थे वो लिखे जाते थे। इसके अलावा जो सेंट्स होते थे उनके उपदेश लिखे जाते थे, जिनको हम लेटर्स एंड टीचिंग्स कहेंगे। इसके अलावा पिटिशंस लिखे जाते थे। पिटिशंस का मतलब है कि जो ऑर्डिनरी पीपल हैं उनके अगर कोई ग्रीवांसेस होते थे तो उन ग्रीवांसेस को पेपर पर एज अ पिटिशन के तौर पर लिखा जाता था एंड फिर राजा के सामने पेश किया जाता था। इसके अलावा जुडिशियल रिकॉर्ड्स के लिए पेपर का यूज किया जाता था कि भाई किसको कितनी सजा मिली। इसके अलावा राजा जो है अगर वो अपना फरमान सुनाना चाहते थे तो वो भी पेपर पर ही लिखा जाता था। एंड इसके अलावा जो एडमिनिस्ट्रेशन वर्क है वो भी पेपर पर किया जाता था, जैसे कि अकाउंट एंड टैक्स वाला काम भी पेपर पर किया जाता था। तो हमने क्या देखा कि देखो पेपर की इंपॉर्टेंस कितनी थी, पेपर पर ये सारे तमाम काम किए जाते थे, है ना। Manuscript were collected by wealthy people, rulers, monasteries and temples. तो इस टाइम पीरियड में जो मैन्युस्क्रिप्ट है वो उनको प्रिजर्व रखने का अधिकार किसके पास था? वेल्दी पीपल के पास, अमीर लोगों के पास, राजा के पास, मोनेस्ट्रीज में रखे जाते थे एंड टेम्पल्स में भी इनको सुरक्षित रखा जाता था। इनको लाइब्रेरी में रखा जाता था, आर्काइव्स में रखा जाता था। लाइब्रेरी तो सभी को पता है, आर्काइव्स का मतलब क्या हुआ है, क्या है यहाँ पर देखते हैं। आर्काइव्स का मतलब एक ऐसा प्लेस जहां पर डॉक्यूमेंट को रखा जाता है, मैन्युस्क्रिप्ट को स्टोर करके रखा जाता है एंड सुरक्षित तरीके से रखा जाता है।
अगर हम आज की बात करें, आज भी हम ये देखते हैं कि हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट को आर्काइव में रखते हैं। तो हमारी जो गवर्नमेंट है नेशनल एंड स्टेट लेवल पर, दोनों के पास अपने पर्सनल आर्काइव्स हैं एंड उन आर्काइव्स में ऑफिशियल रिकॉर्ड्स एंड पूरे ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड हमें देखने को मिलता है। These manuscript and document provide a lot of detailed information to historians, but they are also difficult to use. ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट हैं, जो आर्काइव्स लाइब्रेरीज में हैं, इनसे हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है, बट ये मैन्यूस्क्रिप्ट थोड़ी सी डिफिकल्ट है यूज करने में, पढ़ने में। हालांकि इसका रीजन हमें आगे बताया हुआ है। इस टाइम पीरियड में पेपर तो थे लेकिन प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी। तो जो स्क्राइब्स होते थे वो मैन्यूस्क्रिप्ट को कैसे कॉपी करते थे? Scribes copied manuscripts by hand, मतलब लिख कर कॉपी करते थे, राइट डाउन करके कॉपी करते थे। देखो, अगर प्रिंटिंग प्रेस होती है तो हमारे लिए इजी हो जाता है कॉपी कराना एंड हम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को एज इट इज कॉपी करा सकते हैं। बट जब आप किसी चीज को कॉपी करते हो बाय राइटिंग, ठीक है, मतलब राइटिंग करके आप कॉपी करते हो, तो आप देखना कि ओरिजिनल एंड जो कॉपीड है दोनों में आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। अब इस चीज को समझाने के लिए एनसीईआरटी ने एक एग्जाम्पल दिया है कि आप अपने ऊपर ये एग्जाम्पल लगाकर देखो कि अगर आपने अपने फ्रेंड के होमवर्क से कॉपी किया तो क्या ये इजी टास्क है? नहीं, ये इजी टास्क नहीं है। क्यों? क्योंकि कॉपी करते वक्त हमें बहुत सारे जो है प्रॉब्लम्स सामने आते हैं हमारे आगे। जैसे कि आप कई बार अपने फ्रेंड की हैंडराइटिंग को समझ नहीं पाते हो कि उसने क्या लिखा हुआ है, तो जहां पर आप जिन सेंटेंसेस को, जिन वर्ड को समझ नहीं पाते हो, वहां पर आप अपना तुक्का लगाते हो कि भाई शायद इसने ये लिखा होगा। फिर कई बार क्या होता है कि वो तुक्का सही भी बैठ जाता है, कई बार वो तुक्का गलत भी बैठ जाता है। तो अगर तुक्का गलत बैठ गया तो क्या होगा कि जो आपके दोस्त ने अपनी नोटबुक में लिखा एंड जो आपने कॉपी किया, दोनों के बीच में आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। सो, ऐसे स्मॉल एंड सिग्निफिकेंट डिफरेंसेस आपको हर एक कॉपीड वर्क में देखने को मिलेंगे। In a similar way manuscripts के टाइम पर भी यही होता था कि मैन्यूस्क्रिप्ट को कॉपी करते वक्त स्क्राइब्स को बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता था एंड स्क्राइब्स पीपल भी कई बार ऐसे ही तुक्के, ऐसे ही गैस लगा लिया करते थे एंड हमें ये देखने को मिला कि जो ओरिजिनल टेक्स्ट है उसमें एंड जो कॉपीड टेक्स्ट है उसमें हमें डिफरेंस देखने को मिला। क्योंकि कई बार जो स्क्राइब्स थे उनको भी कुछ वर्ड, कुछ सेंटेंसेस समझ नहीं आते थे, तो उन वर्ड्स एंड सेंटेंसेस को लिखने के लिए ये स्क्राइब्स तुक्का लगाते थे, गैस करते थे कि शायद ये लिखा होगा, शायद वो लिखा होगा। तो इस शायद के चक्कर में हमें ये देखने को मिला कि जो ओरिजिनल एंड कॉपीड मैन्यूस्क्रिप्ट हैं इनमें बहुत सारे डिफरेंस हैं। एंड ये जो डिफरेंस है ना, धीरे धीरे ये small difference over the period of time change होते गए। जैसे कि सपोज करो ये एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, ठीक है, अब इस ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को कॉपी किया 20 साल बाद किसी ने, फिर इस, इस कॉपीड टेक्स्ट के थ्रू किसी और ने कॉपी किया, फिर इस कॉपीड से किसी और ने कॉपी किया, तो हमें क्या देखने को मिला कि ऐसे स्लाइट चेंजेस फिर मेजर चेंजेस बन गए, धीरे-धीरे बहुत सारे चेंजेस आ गए थे। यहाँ पर एक पेंटिंग दिखाई है स्क्राइब की, making a copy of a manuscript, जो कि एक मैन्युस्क्रिप्ट की कॉपी कर रहे हैं। देखो किस तरीके से, ठीक है, दिख रहा है आपको। So this painting is only 10.5 centimetre by 7.1 centimetre in size. मतलब ये बहुत ही छोटी सी पेंटिंग है, इसीलिए इसे क्या कहा गया, छोटी पेंटिंग है तो इसीलिए हम कहते हैं इसे मिनिएचर। मिनी का मतलब होता है बहुत छोटा, तो इसीलिए ऐसी पेंटिंग जो जिसका साइज बहुत छोटा होता है उसे हम मिनिएचर कहते हैं। So miniature paintings were sometimes used to illustrate the text of the manuscript and they were so beautiful that later collectors often took the manuscript apart and sold just the manuscript. So यह लिखा ये हुआ है कि जो मैन्युस्क्रिप्ट के टेक्स्ट होते थे उनको ना इन मिनिएचर पेंटिंग में इलस्ट्रेट किया जाता था, डिस्क्राइब किया जाता था। एंड ये मिनिएचर पेंटिंग इतनी सुंदर होती थी कि बाद में कलेक्टर्स ने क्या करा, मैन्युस्क्रिप्ट को छोड़कर बल्कि इन्हीं पेंटिंग को जो है फिर बेचा जाने लगा। एंड मिनिएचर पेंटिंग का काम ज्यादातर अकबर के टाइम पीरियड में भी हुआ था, ठीक है। यहाँ पर दो अलग-अलग हैंडराइटिंग दिखाई गई है, इनके बारे में अभी हम बाद में बात करेंगे, यहाँ पर बाद में बात करेंगे, पहले इस पैराग्राफ को हम कंप्लीट करते हैं, ठीक है। Same text became substantially different from one another, तो एक ही टेक्स्ट एक दूसरे से डिफरेंट होने लगा। इसके पीछे रीजन क्या था कि ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट के बहुत सारे कॉपीड टेक्स्ट आए, तो इसीलिए सेम टेक्स्ट में हमें थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिला। एंड ये डिफरेंस धीरे-धीरे चेंज होता गया जैसे जैसे कॉपी टेक्स्ट आते गए, ठीक है। लेकिन ये प्रॉब्लम एक सीरियस प्रॉब्लम बनकर सामने आई Historians के आगे। क्यों? क्योंकि Historians के सामने ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट तो होती नहीं थी, तो इसीलिए Historians को कॉपीड टेक्स्ट पर ही डिपेंड रहना पड़ता था एंड इन्हीं कॉपीड टेक्स्ट को पढ़कर इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना पड़ता है। So as a result Historians को कई बार सेम टेक्स्ट के बहुत सारे वर्जन ऑफ मैन्युस्क्रिप्ट पढ़ने पड़ते हैं, मतलब सेम ही टेक्स्ट के बहुत सारे वर्जन, बहुत सारी कॉपीड मैन्युस्क्रिप्ट पढ़नी पड़ती है। और ये इसलिए करना पड़ता है ताकि उनको एक्चुअल में ये पता लगे कि भाई ओरिजिनली लिखा क्या हुआ है। सो, कहने का मतलब है कि अलग-अलग वर्जन से अलग-अलग इंफॉर्मेशन मिलती है और वो भी सेम टेक्स्ट की, ठीक है।
On occasion authors revised their chronicles at different times. हम ये भी देखते हैं कि पहले के जो ऑथर्स होते थे वो ओकेजनली अपने क्रॉनिकल्स को रिवाइज कर दिया करते थे, मतलब उनका एक रिवाइज्ड वर्जन निकाल देते थे। जैसे कि यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर बताया है कि एक फोर्टीन सेंचुरी क्रॉनिकलर थे जिनका नाम था जियाउद्दीन बर्नी। जियाउद्दीन बर्नी ने एक क्रॉनिकल लिखा था पहला 1356 में। अब इसी का अनदर वर्जन इन्होंने इसके दो साल बाद लिखा, ठीक है। तो हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि जियाउद्दीन बर्नी ने एक टेक्स्ट लिखा जो वो लिखा था 1356 में, इसी का इन्होंने रिवाइज्ड वर्जन लिखा इसके कुछ दो साल के बाद। The two differ from each other. तो 1356 एंड इसके दो साल बाद जो क्रॉनिकल लिखा था उन दोनों में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। एंड कमाल की बात यह है कि Historians को अभी तक ये नहीं पता था कि जो ये फर्स्ट वर्जन है वो भी एग्जिस्ट करता है। पहले Historians को सेकंड वर्जन मिला, फर्स्ट वर्जन इनको 1960s तक तो मिला ही नहीं था। तो हम यहाँ क्या देख रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि कॉपीड टेक्स्ट में जो है ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट गुम हो जाती है। It remained lost in large library collection. तो बहुत सारे लाई-, मतलब लाइब्रेरी कलेक्शन में, लाइब्रेरी कलेक्शन बहुत बड़ा था, बहुत सारी मैन्युस्क्रिप्ट लिखी थी, कुछ कॉपीड थी कुछ ओरिजिनल थी। तो कॉपीड टेक्स्ट में ये नहीं पता चलता था कि ओरिजिनल टेक्स्ट कौन सा है। तो 1960s तक ये जो क्रॉनिकल है, जो इन्होंने पहला क्रॉनिकल लिखा था 1356 में, ये 1960s तक तो पता ही नहीं चला था Historians को कि भाई जियाउद्दीन बर्नी ने कभी कोई ऐसा 1356 में क्रॉनिकल लिखा है। 1960s के बाद पता चला कि अरे भाई इन्होंने ऑलरेडी 1356 में एक क्रॉनिकल लिखा है एंड जो हमें पहले मिल गया था वो सेकंड वर्जन है, ठीक है। तो ये चीजें भी देखने को मिलती हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो ये दो अलग-अलग राइटिंग के बारे में बात की है, इसमें ये समझाया है कि भाई अलग राइटिंग होने की वजह से भाषा समझना मुश्किल हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है। जैसे कि पहले की, पहले इसकी अगर हम बात करें, जो लेफ्ट साइड है ये कौन सा स्टाइल है, ये है नेस्तलिक स्टाइल। एंड ये स्टाइल ऐसा है जिसमें ना कर्सिव तरीके से लिखा जाता है, ठीक है, एंड ये इजी होता है पढ़ने में। दूसरा है शिकास्ते। शिकास्ते एक ऐसा स्टाइल है जो डांसर होता है एंड बहुत डिफिकल्ट होता है पढ़ने में। तो ये वाला स्टाइल जो है, ये वाला स्टाइल ये इजी है पढ़ने में, ये वाला स्टाइल जो है ऐसा स्टाइल है जो डांसर है लेकिन डिफिकल्ट है पढ़ने में एंड ये कर्सिव है। दोनों के नाम आपको ध्यान रखने हैं क्योंकि एग्जामिनर कई बार पूछ लेता है कि नेस्तलिक स्टाइल कौन सा है एंड शिकास्ते स्टाइल कौन सा है, कौन सा ईजी है पढ़ने में, कौन सा डिफिकल्ट है पढ़ने में, ठीक है। तो आज का हमारा ये टॉपिक अभी यहीं फिनिश होता है।
ये नेक्स्ट टॉपिक को हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video and आप मेरे साथ टेलीग्राम Instagram पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। I wish you all the best, keep learning, thank you so much for watching this video, bye bye. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. हम लोग क्लास सेवेंथ की हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर कर रहे थे, तो अभी हम इस फर्स्ट चैप्टर में बात करेंगे about the new social and political groups. तो हम ये जानेंगे कि इन हजार सालों में किस तरीके के नए social and political groups emerge हुए थे। देखो, अगर हम इन हजार सालों की बात करें, लाइक 700 से लेकर 1750 तक के टाइम पीरियड की अगर हम बात करें, तो ये टाइम पीरियड Historians के लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग था। रीजन बीइंग क्योंकि इस टाइम पीरियड में, इन हजार सालों में एक लार्ज स्केल पर बहुत सारे डेवलपमेंट हुए थे, बहुत सारे चेंजेस इस टाइम पीरियड में हुए थे। अब ये चेंजेस टेक्नोलॉजी के बेसिस पर भी थे, ये चेंजेस कल्चर में थे जैसे कि फूड में थे, इसके अलावा ये changes social and political basis पर भी थे। तो अगर हम टेक्नोलॉजी में इस टाइम पीरियड के चेंजेस देखें तो हमें ये देखने को मिलता है कि इसी टाइम पीरियड में इरिगेशन को और बेहतरीन बनाने के लिए पर्शियन व्हील का इन्वेंशन हो गया था। अब देखो, ये जो पर्शियन व्हील है ना, ये एक ईरानियन टेक्निक थी। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं कि ये पर्शियन व्हील जो है इसका, अ, इन्वेंशन इसलिए हुआ था क्योंकि जो राजा है भाई, उनको जो, अ, अपनी लैंड है उसको एक्सपेंड करना, उससे अच्छा खासा उन्होंने रेवेन्यू कलेक्ट करना है। तो ये रेवेन्यू कैसे कलेक्ट होगा? बेसिकली होता ये था, राजा अपनी लैंड को ग्रांट कर देते थे। अब जिनको ग्रांट करते थे तो वो यहाँ पर खेती बाड़ी करते थे। खेती बाड़ी करने के लिए इरिगेशन सिस्टम बहुत अच्छा होना चाहिए, मतलब सिंचाई बहुत अच्छी होनी चाहिए। इरिगेशन अच्छा होगा, एग्रीकल्चर में डेवलपमेंट होगा, एग्रीकल्चर एक्सपैंड होगा, एंड जितना एग्रीकल्चर एक्सपैंड होगा उसका उतना ही रेवेन्यू कलेक्ट होगा। एंड रेवेन्यू कलेक्ट करके किसकी जेब में जाएगा, किसकी पॉकेट में जाएगा? राजा की। आई बात समझ में? तो इस टाइम पीरियड में इरिगेशन में हमें पर्शियन व्हील देखने को मिले थे। तो पर्शियन व्हील एक ईरानियन टेक्निक है। अब मैं आप लोगों को ना इस पर्शियन व्हील का एक पिक्चर दिखा देती हूँ जो हमारी एनसीईआरटी में दिखाया हुआ है। अच्छा, अगर आपको इस पिक्चर में ये क्लियर ना हो रहा हो ना, तो एक बार गूगल पे जाके इसकी इमेज देख लेना, आपको पता चल जाएगा बेसिकली पर्शियन व्हील से किस तरीके से सिंचाई होती होगी। इसके अलावा अगर वीविंग की बात करें तो स्पिनिंग व्हील आ चुके थे, एंड कॉम्बैट की बात करें तो फायर आर्म्स आ चुके थे। इससे पहले जो है फायर आर्म्स से पहले तलवारों का यूज किया जाता था लड़ाई लड़ने के लिए, लेकिन अब वेपन्स कैसे आ गए थे, जिसकी फायर, फायर आर्म्स मतलब बंदूक वगैरह जो है वो इस टाइम पर यूज की जाने लगी थी। अब अगर हम फूड एंड बेवरेजेस की बात करें तो फूड एंड बेवरेजेस में भी हमें काफी सारे चेंजेस देखने को मिले। तो अभी हमने टेक्नोलॉजी की बात की, अब हम ये देखेंगे कि इन हजार सालों में हमें फूड एंड बेवरेजेस में किस तरीके के चेंजेस देखने को मिले।
तो देखो, जो ये मिडिवल टाइम पीरियड था ना, इसी टाइम पीरियड में हमारे यहाँ बहुत सारे नए नए फूड अराइव हुए, जैसे कि potatoes, corn, chillies, tea and coffee. जैसे कि अगर पोटैटो, कॉर्न, चिलीज इन सब की बात करें तो ये पोर्टुगीज की देन थी बेसिकली। टी की बात करें चाइना की देन थी, एंड कॉफी की बात करें तो ये यूरोपियंस की देन थी, ठीक है। सो uh, बेसिकली जो पोर्टुगीज, यूरोपियंस थे, चाइनीज थे, जो ट्रेवलर थे, वो ट्रेडर्स थे, वो यहाँ पर इनको लेकर आए थे हमारे सब कॉन्टिनेंट में। Remember that all these innovations, new technologies and new crops came along with the people. अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये टेक्नोलॉजी या ये फूड एंड बेवरेजेस में चेंजेस कैसे आए, ये खुद तो चल के आए नहीं होंगे, ऑब्वियसली सी बात है। तो मैंने आपको ना सिक्स्थ क्लास में एक चीज पढ़ाई थी जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि भाई जब एक इंसान दूसरे प्लेस पर जाता है तो वो अपने साथ ना अपनी फैमिली को तो लेकर जाता है, खुद को लेकर जाता है, इसके अलावा वो अपना कल्चर लेकर जाता है। एंड कल्चर में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि आपका खान पान, आपकी भाषा, आपका सोचने का तरीका, बहुत सारी चीज़ें कल्चर में आती हैं। कल्चर एक वाइड टर्म है। तो जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो वो अपने साथ अपना कल्चर लेकर जाते हैं। So in the same way जब बाहर के लोग हमारे सब कॉन्टिनेंट पर आए थे, उसी वजह से हमारे यहाँ इनोवेशंस देखने को मिले, टेक्नोलॉजी में भी एंड क्रॉप्स में भी, फूड में भी, ठीक है। एंड वही लोग अपने साथ नए नए आइडियाज लेकर आए थे। सो, इसी वजह से इस टाइम पीरियड में हमें इकोनॉमिक चेंजेस देखने को मिले, political, social and cultural changes देखने को मिले हैं। अब इनके बारे में आप डिटेल में पढ़ोगे fifth, sixth and seventh chapter में, ठीक है। This was also a period of great mobility. Mobility का मतलब होता है मूवमेंट। ये टाइम पीरियड में लोगों ने बहुत मूवमेंट की थी। Groups of people travelled long distances in search of opportunity. In search of opportunity का मतलब है कि बेटर काम के लिए या फ्लरिश होने के लिए लोगों ने एक जगह से दूसरी जगह लॉन्ग डिस्टेंसेस पर ट्रेवल किया था। The subcontinent held immense wealth and the possibilities for people to carve a fortune. तो लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते थे in search of better opportunity कि ढंग का काम मिले, वो फ्लरिश हो। एंड अगर हम अपने सब कॉन्टिनेंट की बात करें तो यहाँ पर इमेंस वेल्थ देखने को मिलती है एंड लोगों ने इसीलिए ट्रेवल किया ताकि वो अपने फॉर्चून को कार्व कर सके, दैट मीन्स कि अपने भाग्य को वो बना सके, ठीक है। तो इसी टाइम पीरियड में हमें एक ग्रुप देखने को मिलता है जो एमर्ज होता है।
अब वो ग्रुप का नाम राजपूत हो गया। राजपूत जो है दैट डिराइव्ड फ्रॉम राजपुत्र। तो आपको याद है ना कि हमने देखो कास्ट सिस्टम, वर्ण सिस्टम जो पढ़ा, बेसिकली इनको बांटा हुआ था काम के आधार पर, वर्क के बेस पर, राइट। तो उनमें से एक क्लैन है राजपूत की। राजपूत जो है वो डिराइव होता है राजपुत्र से। राजपुत्र का मतलब है the son of a ruler. Important question है ये, ध्यान रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन ये आता है, ठीक है। इसके अलावा जो ये नेक्स्ट लाइन ना, this is the most important line. तो एग्जामिनर आपसे ये पूछ लेगा कि जो ये राजपूत, अ, ग्रुप है, अब ये राजपूत जो है ये कब फ्लरिश होते हैं, कौन सी सेंचुरी में ये इमर्ज होते हैं? एट्थ से लेके फोर्टीन्थ सेंचुरी, ठीक है, एट्थ टू फोर्टीन्थ सेंचुरी में ये फ्लरिश होते हैं। And the term was applied, कौन सी टर्म? राजपुत्र। ये जो टर्म है ये अप्लाई होती है उन लोगों पर जो ग्रुप ऑफ वॉरियर्स थे, मतलब एक ऐसा ग्रुप जो वॉरियर थे, जो लड़ाइयां लड़ते थे, एंड ये अपने आप को क्षत्रिय कास्ट स्टेटस पे क्लेम करते थे, ठीक है। तो क्या समझे आप? देखो आपको अब ये समझना है कि अगर हम एट्थ से लेके फोर्टीन सेंचुरी की बात करें तो social group, that means social group में हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं कि इस टाइम पीरियड में जो राजपूत हैं, ये जो राजपूत हैं वो फ्लरिश होते हैं, एमर्ज होते हैं। एंड राजपूत जो ये वर्ड है राजपुत्र से आया है। राजपुत्र का मतलब द सन ऑफ रूलर, मतलब राजा का बेटा। लेकिन, लेकिन राजपुत्र जो वर्ड है ये सिर्फ सन ऑफ रूलर तक ही सीमित नहीं था, मतलब राजा के बेटे तक ही सीमित नहीं था। हम इसमें देखेंगे बहुत सारे लोग इसमें आते थे। एंड जो ये राजपुत्र जो ये टर्म है ये उनके लिए यूज की जाती थी जो ग्रुप थे वॉरियर्स के। वॉरियर के ग्रुप का मतलब जितने भी लोग लड़ाई लड़ते थे, जैसे कि आर्मी हो गई, राजा हो गए, राजा का बेटा हो गया, सैनिक हो गए, सब, सब लोग जो है वो किसमें आते थे? राजपूत में आते थे। एंड ये अपने आप को कहते थे कि भाई हम क्षत्रिय कास्ट से बिलोंग करते हैं। ओके, चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं एक बार। हाँ, तो ये देखो यहां पर बताया हुआ है, ऊपर की लाइन हमारी स्किप हो गई शायद। द टर्म इंक्लूडेड, कि ये जो राजपूत या राजपुत्र जो टर्म है ना, ये किसके लिए है? सो ये सिर्फ रूलर्स के लिए ही नहीं, ना ही चिफ्टेन्स के लिए, बल्कि ये सोल्जर्स एंड कमांडर्स के लिए भी है। देखो यहां पर ये बात कही है कि ये राजपूत जो है ना, इसमें रूलर्स चीफ्टेन्स तो आते हैं। चीफ्टेन्स का मतलब होता है चीफ, मतलब मुखिया, रूलर का मतलब होता है राजा, ठीक है। तो इसमें रूलर्स तो आते ही आते हैं, चीफ्टेन्स भी आते हैं, इसके अलावा सोल्जर्स भी आते हैं, कमांडर्स भी आते हैं, इनको भी राजपूत की कास्ट कैटेगरी में डाला गया।
अब ये जो सोल्जर्स एंड कमांडर्स हैं ये आर्मीज में सर्व करते हैं, अलग-अलग मोनार्क के अंडर ये काम करते हैं ऑल ओवर द सब कॉन्टिनेंट, राइट। अब आई बात समझ में कि अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि राजपुत्र का मतलब क्या है, आपको बताना है द सन ऑफ रूलर। अगर ये आ जाए कि राजपूत ये जो टर्म है ये किन के लिए अप्लाई होती है, तो आपको याद रखना है ये टर्म अप्लाई होती है रूलर के लिए भी, चीफ्टेन्स के लिए भी, सोल्जर्स के लिए भी, कमांडर्स के लिए भी, ठीक है। इसके अलावा आप आगे आने वाले चैप्टर्स में राजपूत के बारे में पढ़ोगे, जैसे कि गुर्जर प्रतिहार हो गए, चंडेल डायनेस्टी हो गई, चौहान हो गए, एंड अगर हम दिल्ली की बात करें तो तोमर हो गए, राइट। एंड फिर आप गुजरात की तरफ भी पढ़ोगे, कन्नौज में भी पढ़ोगे, अलग-अलग राजपूत की जो डायनेस्टी थी वो एमर्ज हुई थी। अब राजपूत के लिए ना कुछ क्वालिटीज एट्रीब्यूट की गई एंड राजपूत की क्वालिटीज को प्रेज किया गया by poets and bards. Bards का भी मतलब होता है पोइट। अब किस तरीके की क्वालिटीज एट्रीब्यूट की गई राजपूत को लेकर, देखो पोइट्स एंड जो बार्ड्स थे, बार्ड्स का मतलब कवि, ठीक है, पोइट्स का मतलब भी वही हुआ, बार्ड्स का मतलब भी वही होता है। सो पोइट्स एंड जो बार्ड्स होते हैं इन्होंने ना राजपूत को लेकर कुछ क्वालिटीज बताई। इन्होंने कहा कि Rajput has a chivalric code of conduct. Chivalric code of conduct का मतलब ये है कि इनमें एक्सट्रीम वैलर है, मतलब ये काफी बहादुर हैं, and a great sense of loyalty, कि इनमें या इनके खून में एक लॉयल्टी है, ठीक है। सो ये बातें किन के लिए कही थी, राजपूत के लिए कही गई थी। अब राजपूत के अलावा अदर, अ, जो ग्रुप्स हैं वो भी एमर्ज होते हैं, जैसे कि मराठास, सिख, जाट्स, अहोम्स, कायस्थ, ठीक है। तो ये सब जो है इस टाइम पर एमर्ज होते हैं। So they also used the opportunities of the age to become politically important, and इन सब ने भी पॉलिटिकली इंपॉर्टेंट का मतलब है कि, अ, अपने आप को और ज्यादा पॉलिटिकली फ्लरिश करने की कोशिश की। ओके, अब देखो जो ये कायस्थ है, it is a caste of scribe and secretaries. ये कायस्थ जो, अ, एक ग्रुप है, इसके जो लोग थे वो स्क्राइब पीपल थे, ठीक है, एंड सेक्रेटरीज थे, राइट। ऑल एंड ऑल कहने का मतलब ये है कि कायस्थ जाति में वो लोग थे जो स्क्राइब्स पीपल थे एंड जो सेक्रेटरीज का काम करते थे, ठीक है। अब इसी टाइम पीरियड में हमें ना एग्रीकल्चर का एक्सटेंशन भी देखने को मिलता है, लेकिन एग्रीकल्चर का एक्सटेंशन कैसे देखने को मिलता है उसके बारे में हम जानेंगे। एंड इसी टाइम पर हमें पेजेंट का ग्रुप एमर्ज होता हुआ दिखता है। So throughout this period there was a gradual clearing of forest and the extension of agriculture. तो इस टाइम पीरियड में हुआ ये कि फॉरेस्ट को क्लियर कराया गया ग्रेजुअली, ताकि उस जगह पर फिर एग्रीकल्चर किया जा सके।
तो हमें ये देखने को मिला कि कुछ जगह पर तो फास्टर चेंजेस हो रहे थे comparison to other areas, and किन्हीं एरियाज में हमें क्या देखने को मिला कि कंप्लीट चेंजेस हो चुके थे। अब ये जो चेंजेस हुए इनका पूरा का पूरा प्रभाव किस पर आया? देखो, फॉरेस्ट को अगर क्लियर कराया जा रहा था तो इसका प्रभाव उन पर आएगा ना जो फॉरेस्ट में रहने वाले लोग हैं। तो वो कौन हुए? वो हुए फॉरेस्ट ड्वेलर्स, ठीक है। तो जब आप कहीं रहते हो, जो एक प्लेस में रहने वाले लोग होते हैं उनको ना हम हैबिटेट कहते हैं। तो हैबिटेट बेसिकली, अ, जैसे कि ये एरिया है, या फिर चलो फॉरेस्ट ड्वेलर की बात कर लेते हैं, ये एक, अ, फॉरेस्ट हो गया, इसमें रहने वाले जितने भी लोग हैं तो ये हैबिटेट हो गया। दैट मीन्स यहाँ पर रहने वाले लोग एंड उनका जो एनवायरनमेंट है, उनका जो सोशल इकोनॉमिक, अ, जो लाइफस्टाइल है, उसी को हम हैबिटेट कहेंगे। तो अब हुआ ये कि फॉरेस्ट को जब क्लियर कराया जा रहा था तो इसका हमें प्रभाव देखने को मिला फॉरेस्ट ड्वेलर्स की जिंदगी पर। तो अब जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे, मतलब जो वन में रहने वाले लोग थे, उनको माइग्रेट होना पड़ा। अब उनको अपनी जगह छोड़कर दूसरी प्लेस पर जाना पड़ा। कुछ ऐसे ड्वेलर्स थे जिन्होंने लैंड को टॉयल करना स्टार्ट कर दिया, मतलब लैंड को जोतना शुरू कर दिया, एंड बाद में वो क्या बन गए? पेजेंट बन गए, मतलब किसान बन गए, कल्टीवेटर बन गए। तो ऐसा करते करते धीरे धीरे हमें ये देखने को मिला कि इसी टाइम पीरियड में न्यू पेजेंट ग्रुप एमर्ज होता है। अब ये पेजेंट ग्रुप किसका होता है? फॉरेस्ट ड्वेलर्स का। वो फॉरेस्ट ड्वेलर्स जिन्होंने लैंड को टॉयल करना शुरू किया एंड फिर ये पेजेंट बन गए। तो धीरे धीरे हमें इनका एक नया पेजेंट ग्रुप देखने को मिला। लेकिन ये जो पेजेंट ग्रुप था ना, ये इंडिपेंडेंट नहीं था। बेसिकली इनको ना टैक्स पे करना पड़ता था, ठीक है। तो ये जो पेजेंट ग्रुप है इनको इन्फ्लुएंस किया गया by regional market, chieftains, priest, monasteries and temples. And जो ये न्यू पेजेंट ग्रुप था जो इस टाइम पर एमर्ज हुआ, ये सोसाइटी का, कॉम्प्लेक्स सोसाइटी का बेसिकली एक लार्ज हिस्सा बन गया। अब इनको ना टैक्सेस पे करने पड़ते थे अपने लोकल लॉर्ड को, ठीक है। तो ये या तो कुछ गुड्स या सर्विसेज को ऑफर करते थे। So basically all and all आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो न्यू पेजेंट ग्रुप इस टाइम पर एमर्ज होकर आया था, ये इंडिपेंडेंट नहीं था, इनको पे करने पड़ते थे टैक्सेस, ठीक है। तो टैक्सेस इनको अलग-अलग तरह से पे करने पड़ते थे, इनको गुड्स वगैरह ऑफर करने पड़ते थे, सर्विसेज ऑफर करनी पड़ती थी लोकल लॉर्ड को। सो, अब क्या हुआ एज अ रिजल्ट, हुआ ये कि हमें पेजेंट्स के बीच में, अमंग पेजेंट, हमें सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक डिफरेंस देखने को मिला एंड सोशल डिफरेंस देखने को मिला। अब इस लाइन का मतलब क्या, ध्यान से सुनना। देखो हुआ ये कि कुछ फार्मर ऐसे थे जो रिच बन गए, कुछ फार्मर ऐसे थे जो बिल्कुल गरीब रह गए। अब कुछ फार्मर्स ऐसे थे जो मॉडरेट थे, मतलब जो ना जैसे मिडिल क्लास लोग हो गए बेसिकली, जिनका अपना खुद का गुजर बसर हो जाता है, ठीक है। सो यहाँ पर हमें ये देखने को मिला कि कुछ पेजेंट के पास अच्छा खासा पैसा आ गया, जिसके पास पैसा आ गया वो रिच हो गए, जो अपना खुद का गुजर बसर अच्छे से कर रहे थे, अपने लाइवलीहुड को चला रहे थे, वो मॉडरेट हो गए। एंड कुछ ऐसे किसान हुए जिनके पास ना तो जमीन थी एंड ऊपर से इनका, इनके पास ना ही अच्छा खासा कुछ रेवेन्यू ऐसा कलेक्ट होता था, सो ये बिल्कुल पुअर रह गए। तो अब हुआ ये कि इसी इकोनॉमिक के बेसिस पर, मतलब पैसों के बेसिस पर, इनके बीच में, पेजेंट के बीच में हमें सोशल डिफरेंस देखने को मिला। सोशल डिफरेंस का मतलब है रिच फार्मर्स क्लेम करने लगे कि हम हाई स्टेटस के हैं, मॉडरेट वाले करने लगे कि भाई हम हाई तो नहीं है लेकिन हम मॉडरेट स्टेटस के हैं। अब बेचारे पुअर कहाँ जाएं, तो इनको तो लो स्टेटस पर रखा गया। तो ये देखने को मिला कि इसी टाइम पीरियड में पेजेंट्स के बीच में इकोनॉमिक चेंजेस तो आए ही आए एंड इसी इकोनॉमिक चेंजेस की वजह से हमें सोशल डिफरेंस देखने को मिला। सो बेसिकली सोशल डिफरेंस का मतलब ये है हाई एंड लो क्लास, ठीक है। तो रिच एंड पुअर दोनों के बीच में हमें रिफ्ट देखने को मिला। अब आगे हम यहाँ जानेंगे कि लोगों के बीच में डिफरेंशिएशन कैसे आया। तो देखो हुआ ये कि कुछ लोगों के पास तो प्रोडक्टिव लैंड थी, कुछ लोग ऐसे थे जो अपने लाइवलीहुड को अर्न करते थे by keeping the cattle, cattle को रियर करते थे। एंड कुछ ऐसे लोग थे या ऐसे फार्मर्स कह लो कि जो ना लीन सीजन में, लीन सीजन का मतलब है एक ऐसा मौसम होता है जब ना एग्रीकल्चर एक्टिविटी नहीं की जाती, ठीक है। तो ऐसे सीजन में जो मतलब खाली टाइम पीरियड होता था उनका, तो वो आर्टिजनल वर्क करते थे। So as society became more differentiated, जैसे जैसे सोसाइटी में डिफरेंसेस आए, पीपल वर ग्रुप्ड इनटू जातिज और सब कास्ट। तो हुआ ये कि सोसाइटी में डिफरेंस आए तो लोगों ने एक दूसरे को जाति में या ये कह लो सब कास्ट में डिवाइड करना शुरू कर दिया। एंड इसके अलावा इतना ही नहीं बल्कि अपने खुद के बैकग्राउंड एंड ऑक्यूपेशन के हिसाब से रैंक भी डाल दी। दैट मीन्स कि हम ऊपर रैंक पर आएंगे, हम मिडिल रैंक पर आएंगे, हम लो रैंक पर आएंगे, ठीक है। तो बैकग्राउंड में पैसा देखा गया, ऑक्यूपेशन में काम देखा गया, तो अपने काम और पैसे के हिसाब से रैंक में लोगों को डाल दिया गया। लेकिन ध्यान रखना ये रैंक ना परमानेंटली फिक्स नहीं थी, ये रैंक जो है एरिया टू एरिया चेंज होती थी। एंड ये रैंक जो है एरिया टू एरिया वेरी तो होती थी, इसके अलावा ये वेरी किस बेसिस पर होती थी ये भी तो जानना जरूरी है। तो ये रैंक बदलते थे area to area according to the power, influence and resources controlled by the members of जाति, कि भाई किसी जाति के मेंबर्स के पास कितनी पावर है या उस एरिया में उसका कितना इन्फ्लुएंस है या फिर कितने रिसोर्सेज उसके पास हैं। सो इस बेसिस पर सेम जाति का स्टेटस एरिया टू एरिया बदल जाता था। फॉर एग्जाम्पल अगर एक जाति हरियाणा में टॉप रैंक पर है तो वही जाति महाराष्ट्र में जो है सबसे लो रैंक पर भी हो सकती है, राइट। तो ये जो चीज़ है ना, रैंक जो है ये चेंज कैसे होती थी एरिया टू एरिया, तीन चीज़ों पर डिपेंड करता था, power, influence and resources. Okay, जातिज और सब कास्ट ने अपने खुद के रूल्स रेगुलेशंस बनाए ताकि वो अपने मेंबर्स को मैनेज कर सके। उनके लिए रूल्स रेगुलेशंस जो बनाए जाते थे वो किसके द्वारा बनाए जाते थे? एक्चुअली होता ये था कि हर जाति के जो एल्डर पीपल थे वो उनकी असेंबली होती थी, जिन्हें कहा जाता था जाति पंचायत कुछ एरियाज में। एंड ये जो जाति पंचायत है ये रूल्स बनाते थे, रेगुलेशंस बनाते थे एंड इनके जो मेंबर्स है उनको ये रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते थे। बट इसके अलावा इन जातिज को गांव के भी रूल्स फॉलो करने पड़ते थे, ठीक है। क्या समझे कि जातिज ने अपने अपने रूल रेगुलेशन तो बना ही रखे थे जो इनको फॉलो करने पड़ते थे, बट ये जिन गांव में रह रहे हैं उस गांव के भी रूल्स रेगुलेशंस इनको फॉलो करने पड़ते थे। अब किसी गांव में हमें ये देखने को मिला लॉज एनफोर्स किए जाते थे जाति पंचायत के थ्रू, एंड किसी गांव में हमें ये देखने को मिला कि कानून वगैरह, रूल्स वगैरह, रेगुलेशंस वगैरह बनाए जाते थे चीफ्टेन्स के थ्रू। चीफ्टेन्स का मतलब होता है चीफ, मतलब मुखिया। अब बात चाहे चीफ्टेन्स की करो, जाति पंचायत की करो, साथ में मिलकर ये एक स्टेट का स्मॉल यूनिटी बनते थे या बनाते थे, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा जो ये वाला पार्ट है ना ये कंप्लीट हो गया, लेकिन मैं आपको ना इसका एक रिवीजन दे देती हूँ फटाफट से। देखो इसमें हमने ये पढ़ा कि भाई इस टाइम पीरियड में बहुत सारे चेंजेस हुए, सोशल एंड पॉलिटिकल ग्रुप्स नए नए एमर्ज हुए। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ये जाना कि टेक्नोलॉजी में यहाँ चेंजेस हुए, जैसे कि पर्शियन व्हील का इन्वेंशन हुआ, इन्वेंशन नहीं कहेंगे, इनोवेशन कहेंगे बेसिकली हम इसे, ठीक है। इसके अलावा स्पिनिंग व्हील का इनोवेशन हुआ वीविंग में, एंड अब जो है तलवारों की बजाय फायर आर्म्स का यूज होने लगा, मतलब गोला बारूद बंदूक वगैरह का यूज होने लगा था। इसके अलावा फूड एंड बीवरेजेस की बात करें तो तरह तरह के फूड जो है इस टाइम पर आए थे। अब ये जो चेंजेस आए थे ये इसलिए आए थे क्योंकि लोग एक जगह से दूसरी जगह जब ट्रेवल करते हैं तो वो अपने साथ अपना कल्चर लेकर आते हैं, अपना ट्रेडिशन लेकर आते हैं। तो जब बाहर के लोग यहाँ आए, जैसे कि पोर्टुगीज, चाइनीज ट्रैवलर्स, इसके अलावा यूरोपियंस, ये सब यहाँ आए तो ये हमें खान पान देकर गए थे, ठीक है। तो हमें खान पान में भी इनोवेशन देखने को मिला। अब इसी टाइम पीरियड में लोग एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करते रहते थे, तो एक नया जो एक, अ, यू नो पावरफुल ग्रुप इस टाइम पर एमर्ज होता है वो है राजपूत्स का। और ये कौन सी सेंचुरी में एमर्ज हुआ? एट सेंचुरी से लेकर फोर्टीन सेंचुरी तक। फिर इसके अलावा ध्यान रखना कि राजपूत में अगर देखा जाए तो राजपूत जो ये टर्म है ये ruler, chieftain, soldiers and commanders के लिए यूज होती थी।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना, ठीक है। फिर इसके बाद हमने ये देखा कि भाई लोगों ने अपने आप को काम के बेसिस पर अलग-अलग, अ, यू नो सब कास्ट में बांटा हुआ है। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि एग्रीकल्चर का एक्सटेंशन भी इस टाइम पर होता है। अब एग्रीकल्चर का एक्सटेंशन जो इस टाइम पर होता है उसमें हमें चेंजेस देखने को मिले फॉरेस्ट ड्वेलर्स की लाइफ में, एंड इसी टाइम पर पेजेंट ग्रुप एमर्ज होता है। अब पेजेंट ग्रुप में हमें ये देखने को मिलता है कि फार्मर्स के बीच में भी हमें एक अमीर और गरीब का दर्जा देखने को मिलता है, हाई एंड लो स्टेटस का दर्जा देखने को मिलता है। इसके अलावा फिर हमें ये देखने को मिला कि सोसाइटी में जैसे जैसे चेंजेस आ रहे थे, जैसे जैसे डिफरेंसेस आ रहे थे, जैसे जैसे लोगों के ऑक्यूपेशन बदल रहे थे, वैसे वैसे हमें ये देखने को मिला कि लोगों के बीच में जो है अब डिविडेशन हो चुका था। अब ये डिवाइड जो हुआ था लोगों के बीच में कौन से बेसिस पर हुआ था? काम के बेसिस पर, उनकी पावर, उनके इन्फ्लुएंस के बेसिस पर। तो उनको बांटा गया जाति, सब कास्ट में, इस हिसाब से उनकी रैंक भी तैयार की गई। लेकिन ये रैंक जो है ये चेंज होती रहती थी एरिया टू एरिया। एक जो स्टेटस है जाति का वो एक एरिया में हाई हो सकता है, टॉप पर हो सकता है, लेकिन दूसरे एरिया में सेम जाति का स्टेटस बिल्कुल लो पर भी हो सकता है। ये डिपेंड करता था उनके पावर, इन्फ्लुएंस एंड रिसोर्सेज पर। एंड हर एक जाति के अपने रूल रेगुलेशंस हैं, लेकिन ये रूल रेगुलेशन के अलावा इनको गांव के भी रूल्स को मानना पड़ता था। तो इस तरीके से हमने सोशल एंड पॉलिटिकल ग्रुप्स के बारे में बात की एंड नए चेंजेस के बारे में हमने बात की। अब देखो ये जो चेंजेस हो रहे थे ये Historians के लिए काफ़ी चैलेंजिंग थे, क्योंकि Historians को सब कुछ पढ़ना था एंड हमारे सामने उसका एक यू नो मेन फैक्ट हमारे सामने रखना था। सो बेसिकली देखा जाए तो Historians के लिए भी थोड़ा सा ये टाइम पीरियड थोड़ा चैलेंजिंग रहा था, इसको पढ़ना, इसको समझना चैलेंजिंग रहा था, ठीक है। चलिए अब जो नेक्स्ट पॉइंट है ना, Region and empire, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आप मेरे साथ Instagram, टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, यहाँ पर टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलती रहती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. I wish you all the best, keep learning. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. अभी हम लोग Region and empire के बारे में पढ़ेंगे। सो, अगर हम लार्ज स्टेट्स की बात करें जैसे कि Chola dynasty, Tughlaq dynasty and Mughal dynasty, they encompassed many regions. That means कि चोला, तुगलक एंड मुगल्स, इनके अंडर में काफी सारे रीजन्स थे, काफी सारे एरियाज थे, ठीक है। लार्ज टेरिटरी इन डायनेस्टीज के अंडर में आती थी। चोलास के बारे में आप चैप्टर नंबर 2, तुगलक्स के बारे में आप चैप्टर नंबर 3 एंड मुगल्स के बारे में आप चैप्टर नंबर 4 में पढ़ेंगे। A Sanskrit Prashasti praising the Delhi Sultan Ghiyasuddin Balban. अब देखो, एक प्रशस्ति से हमें किसके बारे में पता चलता है? गियासुद्दीन बलबन के बारे में पता चलता है। तो प्रशस्ति होती क्या है? बेसिकली प्रशस्ति is kind of an inscription, ठीक है। इंस्क्रिप्शंस को संस्कृत में प्रशस्ति कहा जाता है।
तो ये प्रशस्ति गियासुद्दीन बलबन के बारे में लिखी गई, जिससे हमें, उस प्रशस्ति से हमें गियासुद्दीन बलबन की लाइफ के बारे में पता चलता है। एंड गियासुद्दीन बलबन कौन थे? ये दिल्ली सुल्तान थे। तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि अगर हम सुल्तान डायनेस्टीज की बात करें तो सुल्तान डायनेस्टी की सबसे पहली डायनेस्टी कौन सी थी? Slave dynasty. चैप्टर नंबर 3 में आप इसके बारे में पढ़ोगे, डोंट वरी। स्लेव डायनेस्टी का टाइम पीरियड रहा 1206 से लेकर 1290 तक का, ठीक है। तो इसी के जो लास्ट रूलर थे ना, जो लास्ट रूलर थे वो थे गियासुद्दीन बलबन। ओके, अब गियासुद्दीन बलबन जो है इनका जो टाइम पीरियड रहा वो था 1266 से लेकर 1287 तक का। तो स्लेव डायनेस्टी के ही लास्ट रूलर गियासुद्दीन बलबन थे। तो हमें बलबन के बारे में एक प्रशस्ति से पता चलता है एंड ये प्रशस्ति संस्कृत में लिखी गई। अब क्या हमें पता चलता है प्रशस्ति से? हमें इनकी प्रशंसा देखने को मिलती है, क्योंकि प्रशस्ति में जो है ना प्रशंसा लिखी जाती थी एंड इनफैक्ट एग्जेजरेट करके लिखा जाता था। तो देखिए बलबन के बारे में क्या एक्सप्लेन किया गया। तो बलबन के बारे में पोइट ने यह बताया कि बलबन के अंडर में वास्ट Empire था एंड ये बहुत बड़े साम्राज्य का रूलर था। फिर ये बताया गया कि इसका जो Empire है कहां से कहां तक स्ट्रेच था। तो हमें ये जानने को मिलता है कि प्रशस्ति से कि भाई बलबन जो है ना उसका जो Empire था वो स्ट्रेच था फ्रॉम बंगाल टू अफगानिस्तान। तो ईस्ट से लेकर वेस्ट तक पूरा फैला हुआ था, बंगाल से लेकर अफगानिस्तान तक, ठीक है। एंड ये जो गॉड एंड, uh, गजना ये बताया गया है, सो बेसिकली ये एरिया है, ठीक है। And included all of South India. तो कहने का मतलब है कि बंगाल से लेके अफगानिस्तान, इसके अलावा साउथ इंडिया जो है वो सारा किसके अंडर में था? गियासुद्दीन बलबन के अंडर में था। People of different regions like Gaud, Andhra and Kerala, Karnataka, Maharashtra, Gujarat apparently fled before his armies. तो ऐसा भी हमें प्रशस्ति से पता चलता है कि भाई जो ये बलबन था ना, ये इतना शक्तिशाली था कि जहां भी ये पैर रखता वहां के लोग भाग जाते थे डर के मारे। तो ये बताया गया कि जो इन एरियाज में रहने वाले लोग थे वो डर के मारे भाग जाया करते थे, क्योंकि उनको लगता था वो बलबन से जो है पंगा नहीं ले सकते, राइट। तो यहाँ पर बलबन की प्रशंसा बताई गई प्रशस्ति में। अब देखो Historians का काम तो है पास्ट के बारे में पता लगाना, तो अब देखते हैं कि Historians ने बलबन के बारे में क्या पता लगाया। So historians regarded these as exaggerated claims of the conquest. तो अब देखो यहां पर ये जो एरियाज बताए कि भाई ये एरियाज जो थे, यहाँ पर रहने वाले जो लोग, राजा, किंगडम थे, वो सब किसके अंडर में आ गए थे? गियासुद्दीन बलबन के अंडर में आ गए थे। गियासुद्दीन बलबन ने इन सभी एरियाज को अपने अंडर कर लिया था। तो Historians ने ये कहा ऐसा नहीं है, बल्कि बलबन के बारे में इनकी प्रशस्ति में एग्जेजरेट करके बताया गया है। तो देखो Historians ने क्या बोला, Historians ने कहा कि इतना कॉन्क्वेस्ट जो है, इतनी जीत जो है वो बलबन ने हासिल नहीं की थी, बल्कि इनकी प्रशस्ति में एग्जेजरेटेड तरीके से क्लेम किया हुआ है, मतलब बढ़ा चढ़ाकर झूठ झूठ लिखा हुआ है, right. At the same time they try to understand, अब Historians इसके अलावा ये भी जानने की कोशिश कर रहे थे why rulers kept claiming to have control over different part of the subcontinent, कि भाई ये रूलर्स इतना झूठ क्यों लिखवाते थे अपने बारे में प्रशस्ति में, रीजन क्या था। तो ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है कि क्यों जो राजा महाराजा थे वो अपने बारे में एग्जेजरेट करके प्रशस्ति लिखवाया करते थे, ठीक है। अब ये जो अमीर खुसरो वाला पार्ट है ये हम नेक्स्ट अभी करेंगे, लेकिन इससे पहले हम आगे वाला पार्ट करते हैं और उसके बाद हम इस टॉपिक को जानेंगे। By 700 many regions already possessed distinct geographical dimensions and their own language and cultural characteristics. तो हम ये देखते हैं कि अगर 700 की बात करें तो इस टाइम पीरियड में हमें बहुत सारे रीजन्स ऐसे देखने को मिले जहां पर अलग-अलग रूलिंग डायनेस्टी थी, ठीक है। जैसे कि देखो यहाँ लिखा हुआ है they were associated with specific ruling dynasties. तो अलग-अलग जो रीजन, अलग-अलग एरिया पर अलग-अलग रूलिंग डायनेस्टीज थी, ठीक है। एंड हर एक रूलिंग डायनेस्टी का अपना ज्योग्राफिकल डायमेंशन था, मतलब उनको पता था कि भाई उनकी टेरिटरी कितने से कितने तक की है, है ना। इसके अलावा हर एक रूलिंग डायनेस्टी के अपने लैंग्वेज एंड कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स थे। There was considerable conflict between these states. अब ये जो अलग-अलग रूलिंग डायनेस्टीज हैं, इनके अपने जो रीजन है या स्टेट्स हैं, इनके बीच में जो है कॉन्फ्लिक्ट्स चलते रहते थे, ठीक है। इनके बीच में जो है लड़ाइयां वड़ाइयां तो चलती रहती थी। अब यहाँ पे तो हमने स्मॉल किंगडम्स की बात की या ये कह लो रीजनल एम्पायर्स की बात की, लेकिन अब हम देखते हैं कि पैन रीजनल मतलब लार्ज अमाउंट में जो है टेरिटरी जो है किनके अंडर में थी, चोलास, खलजी, तुगलक, मुगल्स। तो ये जो डायनेस्टीज थी, लार्ज स्टेट डायनेस्टीज जैसे कि चोला, खलजीज, तुगलक एंड मुगल्स, इन्होंने अपना एक बहुत बड़ा Empire बनाया that was pan regional and spanning diverse regions. तो इनके अंडर में डाइवर्स डाइवर्स रीजन्स अंडर में थे, मतलब इनका अपने अपने टाइम पर पैन रीजनल एरिया पर Empire बना हुआ था। ओके, सो, अगर हम इन सभी चोलास, खलजी, तुगलक, मुगल्स की बात करें, ये सभी जो एम्पायर्स थे they were not equally stable और सक्सेसफुल, मतलब एक जैसे इक्वली स्टेबल एंड सक्सेसफुल नहीं रहे, सबका अपना अलग तरीके से stability and successful time period रहा है। इसके बारे में तो आप चैप्टर नंबर 3 एंड 4 में जानोगे जब आप खलजी एंड मुगल के, अ, जो है टाइम पीरियड के बारे में, रूलिंग टाइम पीरियड के बारे में थोड़ा सा डिस्टिंक्शन देखोगे तो आपको समझ में आएगा, राइट। अच्छा, इसको अभी हम करते हैं, पहले ना ये वाला पार्ट देखो एक बार, ये वाला पार्ट करते हैं फिर आगे वाला टॉपिक करेंगे। लैंग्वेज एंड रीजन। 1318 में एक बहुत इंपॉर्टेंट पोइट थे अमीर खुसरो, उन्होंने बताया कि जो हमारा ये एरिया है, ये जो सब कॉन्टिनेंट है ना, इसमें बहुत सारी लैंग्वेजेस को बोला जाता था। जैसे कि हर एक रीजन की अपनी स्पेसिफिक लैंग्वेज थी, जैसे सिंधी, लाहौरी, कश्मीरी, दवसमुंद्री, जो कि सदर्न कर्नाटका में बोली जाती थी। वेयर एज आंध्र प्रदेश की बात करें तो तेलंगानी, गुजरात की बात करें तो गुजरी, मौबरी कहाँ पर? तमिलनाडु में, गौरी कहाँ पर? बंगाल में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गौरी बंगाल में बोली जाती थी भाषा। एंड अवधि कहाँ पर? ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में। हिंदवी कहाँ पर? In the area around the Delhi. तो आप देखो कि अलग-अलग एरिया, अलग-अलग रीजन की अपनी स्पेसिफिक लैंग्वेज थी। तो अब आपको यहाँ पर आया समझ में, ये हमने पढ़ा कि भाई हर एक जो रीजन थे उनके अपने अलग ज्योग्राफिकल डायमेंशन थे, मतलब अलग-अलग एरिया में बटे हुए थे, एंड इसके अलावा अपनी अलग लैंग्वेज एंड कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स थे हर एक एरिया के। तो यहाँ पर आपको ये बात अब समझ में आई कि अलग-अलग रीजन की अपनी अलग-अलग लैंग्वेज। अब अमीर खुसरो आगे ये बताते हैं कि भाई अगर हम संस्कृत की बात करें तो Sanskrit did not belong to any region. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आमिर खुसरो ने ये भी मेंशन किया कि भाई संस्कृत जो है ना किसी ये एक पर्टिकुलर रीजन से बिलोंग नहीं करती थी। जैसे कि अगर हम यहाँ बात करें तो अवधी कहाँ बोली जाती थी? सिर्फ ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में। ऐसे ही हिंदवी कहाँ बोली जाती थी? In the area around the Delhi. लेकिन अगर संस्कृत की बात करें तो संस्कृत ऐसे किसी पर्टिकुलर रीजन में नहीं बोली जाती थी, मतलब ये ना किसी एक पर्टिकुलर रीजन से बिलोंग नहीं करती थी। एंड संस्कृत एक ओल्ड लैंग्वेज थी एंड इनफैक्ट एक रॉयल लैंग्वेज मानी जाती थी। तो संस्कृत जो है वो कॉमन पीपल को तो आती नहीं थी, आम लोगों को तो ना समझ में आती थी ना बोली जाती थी। एंड संस्कृत सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मण्स बोलना एंड पढ़ना जानते थे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखना। आगे तो ऐसे ही बतायो, एक बार पढ़ लेना। ओके, तो अभी हम यहाँ बात करेंगे।
जब मुगल Empire का डिक्लाइन हुआ एटीन सेंचुरी में, तो उस टाइम पीरियड के बाद ना हमें ये देखने को मिला कि धीरे-धीरे छोटे-छोटे जो रीजनल स्टेट्स थे वो अब री एमर्ज होने लगे। क्यों? क्योंकि अब जो रीजनल स्टेट्स के जो प्रोविंशियल गवर्नर थे, प्रोविंशियल जो राजा थे, उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। वरना तो इससे पहले तो ये बड़े एम्पायर्स के अंडर में रहते थे, लेकिन जैसे ही एक बहुत बड़ा Empire डिक्लाइन होता वैसे ही जो रीजनल स्टेट्स हैं वो री एमर्ज हो जाते। तो हमें ये देखने को मिलता एक बहुत बड़ा Empire जैसे ही डिक्लाइन हुआ वैसे ही छोटे-छोटे रीजनल जो स्टेट्स है, रीजनल किंगडम है, वो फिर से फ्लरिश होने लग जाते। But years of imperial pan regional rules had altered the character of regions. लेकिन इन, अ, जो रीजनल स्टेट्स हैं, इन एरियाज में हमें ये देखने को मिलता है कि बड़े Empire का ही एक इन्फ्लुएंस दिखता है, क्योंकि इनको उन्हीं के अंडर में रहने की आदत हो चुकी थी। तो वहां का जो इंपीरियल या पैन रीजनल रूल था उसी रूल को ये रीजनल स्टेट्स में भी अपनाया करते थे। कहने का मतलब है ये छोटे-छोटे जो किंगडम होते थे ना, ये किस तरीके से गवर्निंग करते थे, ये बड़े Empire से जो इन्होंने सीखा उसी चीज को ये आगे बढ़ा लिया करते थे, right. Across most of the subcontinent, the regions were left with the legacies of big and small states that had ruled over them. So कहने का मतलब है कि across most of the subcontinent, मतलब सबकॉन्टिनेंट के बहुत सारे एरियाज में हमें किसकी लेगेसीज देखने को मिली, बड़े-बड़े Empire की। एंड बड़े एम्पायर्स की लेगेसीज हमें बिग एंड स्मॉल स्टेट्स में देखने को मिली जिन पर इन्होंने रूल किया। देखो इस चीज को ना छोटा सा एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ, राइट। जैसे कि हम पर ब्रिटिशर्स रूल करके गए, है ना। अब जब ब्रिटिशर से हमें आज़ादी मिली, हम इंडिपेंडेंट हुए, तो हमने ना ब्रिटिशर्स की बहुत सारी चीज़ों को अडॉप्ट भी किया था। So in the same way, जब एक बहुत बड़ा Empire इन छोटे-छोटे रीजनल Empire पर रूल करता और वो Empire अगर डिक्लाइन हो जाता तो ये जो छोटे-छोटे रीजनल Empire हैं वो उस बड़े Empire के रूल्स रेगुलेशंस को ही आगे फॉलो करते थे, राइट। अब जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल बताया कि ब्रिटिशर से हम लोगों ने भी बहुत सारी चीजें अडॉप्ट की, so in the same way जो छोटे-छोटे रीजनल स्टेट्स थे उन्होंने भी बड़े Empire से बहुत सारी चीजें अडॉप्ट की थी लेगेसीज के तौर पर, जैसे कि किस तरीके से गवर्नेंस करना है, मतलब अपना शासन किस तरीके से चलाना है, इकोनॉमी को कैसे मैनेज करना है, and elite culture and language भी इनसे अडॉप्ट किए, ठीक है। एंड इसी वजह से हमें अलग-अलग रीजनल एरिया में कभी तो हमें ये देखने को मिलता है कि कुछ ट्रेडिशंस डिस्टिंक्ट हैं, मतलब अलग-अलग हैं एक दूसरे से, एंड कुछ ट्रेडिशंस शेयर्ड हैं, सिमिलर हैं।
सो, अगर हम इन Thousand Years की बात करें, 700 से लेकर 1750 तक की बात करें, तो ये जो डिफरेंट रीजन्स है, ये जो अलग-अलग एरियाज या रीजनल स्टेट्स हैं, इनके कैरेक्टर्स आइसोलेशन में ग्रो नहीं हुए थे, अलग-अलग ग्रो नहीं हुए थे, बल्कि ये जो रीजनल स्टेट्स हैं इन पर हमें लार्जर पैन रीजनल फोर्सेस का, मतलब बड़े-बड़े Empire का इम्पैक्ट देखने को मिला, वो भी इंटीग्रेशन में। एंड इंटीग्रेशन का मतलब आप समझे कि मिक्स के तौर पर मिला हुआ, जैसे कि एक तो जो ये रीजनल स्टेट है इनकी खुद की जो आइडेंटिटी है वो लूज नहीं होती थी, इसके साथ वो नई चीजों को अडॉप्ट करते थे, अ, जो बिग फोर्सेस थे, मतलब जो बड़े Empire थे। So without ever quite losing their distinctiveness, that means कि इन्होंने अपनी आइडेंटिटी को, जो छोटे-छोटे ये रीजनल Empire थे ना, इन्होंने अपनी आइडेंटिटी को भी बरकरार रखा। इसके अलावा बहुत सारी चीजें एज अ लेगेसी के तौर पर, अ, इन्होंने किन से ली थी, बड़े Empire से लेगेसीज के तौर पर अडॉप्ट की थी। तो इसीलिए हम यहाँ पर इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं कि दो ट्रेडिशन में हमें क्या देखने को मिला, इंटीग्रेशन देखने को मिला। एक तो इनकी खुद की आइडेंटिटी और एक अडॉप्टेड आइडेंटिटी, राइट। जैसे कि किस तरीके से इकोनॉमी को मैनेज करना, एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से होना चाहिए, गवर्नेंस किस तरीके से होनी चाहिए, ये सब चीजें अडॉप्ट की गई थी। ओके, सो आई होप आपको इतना जो टॉपिक है वो समझ आ गया होगा। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में बता देना, डोंट वरी, ठीक है। अब जो ये नेक्स्ट पार्ट है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. इसके अलावा अगर कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखना, आप मेरे साथ टेलीग्राम Instagram पर भी जुड़ सकते हैं। टाइम टू टाइम आपको टेलीग्राम Instagram पर नोटिफिकेशंस मिलती रहती हैं। आपको टेलीग्राम Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड आपको सेवेंथ क्लास की जो प्लेलिस्ट है वो भी मिल जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning With Pace. अभी हम बात करेंगे about the old and New Religions के बारे में। अगर हम इन हजार सालों की बात करें, हजार साल कौन से, 700 से लेकर 1750 एडी तक का जो ये टाइम पीरियड है, अगर हम इस टाइम पीरियड की बात करें तो हमें रिलीजियस ट्रेडिशंस में मेजर डेवलपमेंट्स देखने को मिलते हैं। पीपल्स बिलीफ इन डिवाइन, मतलब लोगों का उस टाइम पर जो भगवान में, डिवाइन पावर में विश्वास था वो कहीं ना कहीं डीपली पर्सनल था। तो मतलब सबके अपने पर्सनल व्यू पॉइंट। तो अगर विश्वास की बात करें, लोगों के बिलीफ की बात करें डिवाइन पावर में, तो वो लोगों का अपना पर्सनल बिलीफ था। बट अगर हम रिलीजन की बात करें ना, धर्म की अगर हम बात करें, तो वो कलेक्टिव था।
So collective belief in supernatural agency, जिसे हम कहेंगे धर्म, religion, was often closely connected with the social and economic organisation of local communities. अब पहले तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब समझो, फिर आगे बताती हूँ। देखो, अगर हम लोगों के विश्वास की बात करें भगवान में, तो सबका अपना पर्सनल व्यू पॉइंट था, ठीक है। कोई मूर्ति पूजा करता था, कोई मूर्ति पूजा नहीं करता था, राइट। एंड कोई शिव जी को पूजता था तो कोई विष्णु जी को पूजता था। कहने का मतलब है सबके अलग-अलग देवी देवताओं में अपने जो है बिलीफ थे। बट अगर रिलीजन की बात करें तो रिलीजन क्या है, धर्म क्या है, ये एक कलेक्टिव बिलीफ होता है। जैसे कि सपोज करो अगर आप कृष्ण की भक्ति करते हो एंड मैं शिव जी की भक्ति करती हूँ एंड कोई तीसरा पर्सन जो है वो हनुमान जी की भक्ति करता है, तो अब कहने को आपके अपने पर्सनल बिलीफ है डिवाइन पावर में, बट आप एक ही रिलीजन को तो बिलोंग करते हो, हिंदू, ठीक है। तो हिंदू रिलीजन जो है उसमें भगवान को एक ही तरीके से तो पूजा जाता है, एक ही तरीके से फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं, राइट। सो कहने का मतलब है कि religion is collective belief and whereas अगर हम डिवाइन पावर में बिलीफ की बात करें तो लोगों के अपने पर्सनल बिलीफ थे, राइट। तो हिंदू का अपना पर्सनल बिलीफ है रिलीजन के आधार पर, मुस्लिम के अपने पर्सनल बिलीफ है, उसकी यहाँ पर बात की गई है। अब आगे ये कहा गया है कि जो ये सुपरनैचुरल एजेंसी में कलेक्टिव बिलीफ होता है इसी को हम रिलीजन कहते हैं, राइट। अब अगर हम रिलीजन की बात करें तो ये क्लोजली कनेक्ट होता है आपके सोशल एंड इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन पर। तो जैसे कि देखो फॉर एग्जाम्पल अगर हम फॉरेस्ट ड्वेलर्स की बात करें तो वो प्रकृति को पूजते हैं, राइट, क्योंकि वो नेचर के बिल्कुल क्लोजली कनेक्टेड होते हैं, राइट। सो कहने का मतलब है सोशल एंड इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन से ही आपका जो धर्म का जुड़ाव है वो हमें देखने को मिलता है। एंड जैसे जैसे आपके सोशल वर्ल्ड में चेंजेस होते रहते हैं वैसे वैसे बिलीफ में भी हमें ऑल्टरेशन देखने को मिलता है। जैसे कि इसी टाइम पीरियड में हमें चेंजेस देखने को मिले जिसे हम हिंदुइज्म कहते हैं आज के टाइम पर। These included the worship of new deities. हमें ये देखने को मिला कि हिंदुइज्म में अब नए-नए देवी देवताओं की पूजा की जाने लगी। इसके अलावा उनके लिए टेम्पल्स बनवाए गए। एंड टेम्पल्स कौन बनवाते थे? रॉयल्टी पीपल, मतलब राजा रानी लोग जो थे वो टेम्पल्स बनवाया करते थे। And the growing importance of Brahmins, the priest, as dominant group in the society. इसके अलावा हमें ये देखने को मिला कि जो ब्राह्मण्स में प्रीस्ट थे, प्रीस्ट पुजारी जो लोग थे वो बेसिकली ब्राह्मण्स में से ही थे। तो ये जो प्रीस्ट थे इनको डोमिनेंट ग्रुप जो है माना गया सोसाइटी का। तो आपको इसमें क्या ध्यान रखना है कि अगर देखा जाए जैसे जैसे हमारे सोशल वर्ल्ड में चेंजेस आते रहते हैं, वैसे ही बिलीफ में चेंजेस आते रहते हैं। जैसे अगर हिंदुइज्म की बात करें तो हमें ये देखने को मिला कि नए देवी देवताओं की पूजा होने लगी, लोग वर्शिप करने लगे, उनके लिए टेम्पल्स बनवाने लगे। अब टेम्पल्स बनवाए जाते थे रॉयल्टी पीपल के थ्रू। इसके अलावा अगर हम ब्राह्मण्स के पोजीशन की बात करें ना, तो ये सोसाइटी में डोमिनेंट ग्रुप कहलाए जाते थे, मतलब ये ना काफ़ी रिस्पेक्टेड माने जाते थे, ठीक है। एंड ब्राह्मण्स में जो प्रीस्ट हो गए, बेसिकली यहाँ पर उनकी बात हो रही है। Their knowledge of Sanskrit text, अच्छा ये हमने ऑलरेडी अभी पढ़ा था अभी लास्ट टॉपिक में कि ब्राह्मण्स के पास संस्कृत की नॉलेज थी एंड आम लोगों को ना तो संस्कृत भाषा आती थी, ना समझ आती थी, ना बोलनी आती थी। तो ब्राह्मण्स ऐसे थे जिनको भी संस्कृत टेक्स्ट पढ़ने आते थे, बोलने आते थे, लिखना आता था, right. So their knowledge of Sanskrit text earn them earn the Brahmins a lot of respect in society. तो संस्कृत की नॉलेज, इसका ज्ञान होने की वजह से ब्राह्मण्स को सोसाइटी में काफी रिस्पेक्ट भी मिली थी। Their dominant position was consolidated. Consolidated का मतलब होता है मजबूत करना। Their dominant position was consolidated by the support of their patrons and that means new ruler searching for the prestige. अब देखो यहां पर कितनी इंपॉर्टेंट बात कही गई है। पहले तो पैट्रन्स का मतलब समझो। पैट्रन का मतलब होता है एक वो वेल्थी, एक वो अमीर इंसान जो दूसरे पर्सन को सपोर्ट करता है। जैसे कि एक राजा हो गया, एक राजा सपोर्ट करता है एक आर्टिस्ट को, क्राफ्ट पर्सन को, लर्न्ड मैन को, नोबल पीपल को। तो वो राजा जो इनकी हेल्प करता है फिनेंशियली, उसको हम क्या कहेंगे, उस राजा को कहेंगे हम पैट्रन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप अपनी ज़िंदगी में लगाकर देख, देख लो, अगर आपको कोई ऐसे हेल्प करता है, आपकी हर टाइम पर आगे पीछे आपका फिनेंशियली सपोर्ट करता है, इसके अलावा आपकी हर चीज़ में हेल्प करता है, वो इंसान आपका पैटर्न हो जाता है, राइट। मतलब आप इस चीज़ को समझ रहे हैं, मैं सिर्फ एक छोटा सा एग्जाम्पल देके आपको समझा रही हूँ। तो अब देखो, अगर हम इस टाइम पीरियड की बात करें तो ब्राह्मण्स को वैसे तो डोमिनेंट ग्रुप माना जाता था सोसाइटी में, बट ना ब्राह्मण्स की ये जो पोजीशन थी ना, डोमिनेंट पोजीशन, कि भाई ये सबसे ऊपर हैं, इस पोजीशन को और मजबूती कब मिली, क्योंकि ना इन ब्राह्मण्स को राजा का सपोर्ट मिलता था। तो इसीलिए ब्राह्मण्स की जो पोजीशन थी, डोमिनेंट पोजीशन, ये और ज्यादा कंसोलिडेट होती गई। क्यों? क्योंकि ब्राह्मण्स को सपोर्ट करने वाले पैटर्न्स थे। एंड पैटर्न्स कौन थे? वो नए रूलर जो अपने प्रेस्टीज के चक्कर में क्या करते थे, राजाओं को सपोर्ट करते थे, ठीक है। प्रेस्टीज का मतलब क्या है, अपनी मान प्रतिष्ठा के लिए। One of the major development of this period was the emergence of the idea of bhakti. अब इस टाइम पीरियड में हमें एक मेजर डेवलपमेंट देखने को मिला आइडिया ऑफ भक्ति का। आ, Loving personal deity that devotees could reach without the aid of priest और इलेबोरेट रिचुअल। देखो पहले क्या होता था ना, जब तक भक्ति का आइडिया नहीं आता था उससे पहले होता ये था कि भगवान की पूजा करने के लिए या कोई भी रिचुअल करने के लिए प्रीस्ट की जरूरत पड़ती थी। बट जैसे ही आइडिया ऑफ भक्ति एमर्ज हुआ तो ये देखने को मिला कि अब आइडिया ऑफ भक्ति का मेन एम ये था या मेन पर्पस ये बोला गया कि आपको ना भगवान तक पहुँचने के लिए, भगवान की पूजा करने के लिए किसी भी प्रीस्ट के एड की, किसी भी प्रीस्ट के हेल्प की जरूरत नहीं है। इसके अलावा ये भी कहा गया आइडिया ऑफ भक्ति में, एंड ना ही आपको भगवान से जुड़ने के लिए कोई भी ऐसा इलेबोरेट रिचुअल करने की जरूरत है, कोई सेक्रीफाइस करने की जरूरत नहीं है। तो आइडिया ऑफ भक्ति में हमें बहुत अच्छे पॉइंट ये देखने को मिले। इसमें ये कहा गया कि आपका कोई भी स्टेटस हो, आप अमीर हो गरीब हो, भगवान कभी भी अमीरी गरीबी नहीं देखता, आप फिर भी भगवान की पूजा कर सकते हो। आप भगवान की पूजा कर सकते हो बिना किसी हेल्प ऑफ प्रीस्ट के। इसके अलावा आप बिना किसी इलेबोरेट रिचुअल किए हुए भगवान तक पहुँच सकते हो। ठीक है, तो ये थे आइडिया ऑफ भक्ति। हालाँकि इसके बारे में आप चैप्टर नंबर, चैप्टर 8 में भी अच्छे से पढ़ोगे। इसी टाइम पीरियड में new religion appeared in the subcontinent. हमारे सब कॉन्टिनेंट में नए रिलीजन अपीयर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अगर सेवेंथ सेंचुरी की बात करें, ठीक है, अगर हम सेवेंथ सेंचुरी की बात करें तो इस टाइम पीरियड में मिडल ईस्ट से आए हुए जो मर्चेंट एंड माइग्रेंट थे वो इंडिया में पहली बार होली कुरान की टीचिंग्स लेकर आए थे। ठीक है, भारत में इस्लाम का introduction इसी टाइम पीरियड में हुआ था। तो भारत में होली कुरान की टीचिंग, मतलब कुरान शरीफ के जो उपदेश हैं वो कौन लेकर आए? मर्चेंट एंड माइग्रेंट्स जो मिडल ईस्ट से आए थे। एंड जो मुस्लिम हैं ये कुरान को अपनी होली बुक मानते हैं, मतलब अपना धर्म ग्रंथ मानते हैं कुरान शरीफ को। And accept the sovereignty of one God which is Allah. अल्लाह की सोवरनिटी को मानते हैं, उनकी सत्ता को मानते हैं। एंड ये कहते हैं कि जो अल्लाह में विश्वास रखते हैं अल्लाह उनको प्यार देते हैं, उन पर मर्सी रखते हैं एंड उनको एम्ब्रेस करते हैं। फिर इन्होंने कहा कि अल्लाह ना कभी भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते, चाहे आपका कोई भी सोशल बैकग्राउंड हो, आप अमीर हो, गरीब हो, मिडिल क्लास से बिलोंग करते हो, इट डजेंट मैटर। अगर आप अल्लाह में विश्वास रखते हो तो आप अल्लाह का प्यार भी पाते हो, आप उनकी मर्सी भी पाते हो एंड अल्लाह आपको एम्ब्रेस भी करते हैं। ठीक है। Many rulers were patrons of Islam and ulama. बहुत सारे रूलर्स ने इस्लाम एंड उलामा को सपोर्ट किया एंड उनके पैटर्न बन गए। अब उलामा का मतलब क्या होता है, जैसे कि देखो अपने हिंदूज में क्या होता है कि पुजारी होते हैं, वैसे ही उलामा आप समझ लीजिए इस्लाम में उलामा कहा जाता है उनको। एंड उलामा जो होते हैं ये लर्न्ड थियोलॉजियन एंड जूरिस्ट होते हैं। And learned theologian and jurist का मतलब ये है कि ये, अ, गॉड नेचर की जो है स्टडी करते हैं, रिलीजियस बिलीफ की स्टडी करते हैं, धर्म को लेकर स्टडी करते हैं, राइट।
अब हिंदुइज्म की तरह हमें ये देखने को मिला कि इस्लाम के जो फॉलोअर्स थे उन्होंने इस्लाम को वैरायटी ऑफ वेज में इंटरप्रेट किया है, ठीक है। There were Shia Muslims and Sunni Muslims. तो इन दोनों में हमें डिवीजन देखने को मिला मुस्लिम्स में, शिया एंड सुन्नी मुस्लिम्स का। तो अब देखो इनके बारे में जानते हैं। अगर हम शिया मुस्लिम्स की बात करें, they believed in the Prophet Muhammad son in law Ali. तो शिया मुस्लिम्स का ये कहना था कि जो अली हैं ये मोहम्मद, प्रॉफिट मोहम्मद के सन इन लॉ हैं एंड यही हमारे लेजिटिमेट लीडर हैं। वेयर एज अगर हम, अ, सुन्नी की बात करें तो सुन्नी मुस्लिम्स वो थे जिन्होंने इस कम्युनिटी के नेतृत्व या लीडर्स जो थे उनको एक्सेप्ट किया था। तो आपको अगर मैं बेसिक डिफरेंस बताऊं तो आपको ये ध्यान रखना है कि शिया मुस्लिम्स किसके फॉलोवर थे, अली के, एंड वेयर एज अगर सुन्नी मुस्लिम्स के बारे में बात की जाए तो ये थे अबू बकर के फॉलोवर, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। इसके अलावा हमें मुस्लिम्स में जो है वेरियस स्कूल ऑफ लॉ भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि हनफी हो गया, शफी हो गया, ठीक है। आ, फिर हमें ये देखने को मिलता है कि भाई थियोलॉजी में, धर्म में एंड इसके अलावा जो मिस्टिक ट्रेडिशंस हैं इनमें हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो ये हनफी शफी की बात हुई है, बेसिकली ना इनको उर्दू में इमाम कहा जाता है, इनके चार इमाम हैं। एंड इसी तरीके से हमें क्या देखने को मिलता है कि हर धर्म में हमें कुछ ना कुछ जो वेरियस स्कूल ऑफ लॉ है वो देखने को मिलते ही हैं, मतलब सबके अपने बिलीफ थे, कुछ ना कुछ डिफरेंसेस हमें हर धर्म में देखने को मिले। सो, इसी तरीके से हमें ये भी देखने को मिला कि थियोलॉजी में एंड मिस्टिक ट्रेडिशन में काफ़ी सारे डिफरेंसेस भी आए, चेंजेस भी आए थे, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट पार्ट हो, जो हमारा होगा thinking about the time and historical periods, ये लास्ट, अ, जो पार्ट होगा एंड यहाँ पर हमारा चैप्टर ये खत्म हो जाएगा। इसको हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. हम लोग इस चैप्टर का भी लास्ट टॉपिक करेंगे, thinking about time and historical periods. देखो अगर हम बीते हुए टाइम की बात करें, बीते हुए समय की बात करें तो वो एक हिस्ट्री बन जाता है, राइट। तो अगर हम Historians की बात करें तो वो बीते हुए टाइम को या हिस्ट्री को ऐसे नहीं देखते जैसे कि अगर क्लॉक की हम बात करें तो घड़ी में क्या होता है, आवर्स बीतते रहते हैं, कैलेंडर में क्या होता है, डेज बीतते रहते हैं, साल बदल जाते हैं। सो कहने का मतलब है Historians ना इस टाइम को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं जो बीत गया। एंड ये कहते हैं कि जो ये बीता हुआ टाइम है जिसे हम हिस्ट्री कह रहे हैं, ये ना सिर्फ passing of hours, passing of days and passing of years की बात नहीं है, बल्कि टाइम से हमें बहुत सारी चीजें जानने को मिलती हैं, जैसे कि time reflect also changes in society and economic organisation. Time से हमें ये पता चलता है कि भाई उस पर्टिकुलर सोसाइटी में सोशल एंड इकोनॉमिक चेंजेस कितने हुए थे। इसके अलावा टाइम से ही हमें ये पता चलता है कि लोगों के जो आइडियाज हैं, जो लोगों के पर्सपेक्टिव हैं एंड लोगों के जो बिलीफ हैं, मतलब जो विश्वास हैं, तो लोगों के आइडियाज एंड बिलीफ में कितनी परसिस्टेंसी थी, मतलब कितनी स्टेबिलिटी थी। परसिस्टेंसी का मतलब होता है स्टेबिलिटी। एंड फिर हमें टाइम से ये भी पता चलता है कि लोगों के आइडियाज एंड बिलीफ में कितना ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, मतलब कितना बदलाव हुआ है। ठीक है, तो हमें ये पता चलता है कि आइडियाज एंड बिलीफ में कितनी स्टेबिलिटी एंड बदलाव हमें देखने को मिलते हैं। पर ये पता किससे चलता है? ये उस हिस्ट्री से जिसे हम बीता हुआ कल कह रहे हैं। The study of time is made somewhat easier by dividing the past into large segments. तो यहाँ पर कहा गया है कि जो समय बीत गया, अगर आपको उसकी स्टडी करनी है तो पास्ट को हमें डिवाइड करना पड़ेगा लार्ज सेगमेंट में, जिसे हम कहेंगे पीरियड्स। अब पीरियड्स में जैसे कि यहाँ पर एंशिएंट टाइम पीरियड की बात हो रही है, मिडिवल टाइम पीरियड की बात हो रही है, और आगे जाकर हम एट्थ क्लास में मॉडर्न टाइम पीरियड की बात करेंगे। ठीक है, सो कहने का मतलब है कि अगर हमें इस बीते हुए कल को पढ़ना है तो हमें इस पास्ट को लार्ज सेगमेंट में डिवाइड करना पड़ेगा, जिसे हम क्या कहेंगे? पीरियड्स कहेंगे। अब पीरियड्स का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि वो टाइम पीरियड, वो समय जिसके सेम कैरेक्टरिस्टिक थे, उनको हम एक कैटेगरी में डाल देंगे। तो अगर आप ancient and medieval time period में देखोगे तो दोनों में आपको लार्ज डिफरेंस देखने को मिलेगा। Okay, in the middle of nineteenth century, अगर नाइनटीन सेंचुरी के मिडिल टाइम पीरियड की बात करें तो जो ब्रिटिश Historians थे, अब यहां पर ध्यान देना, ब्रिटिश Historians की बात हुई है, ठीक है। ब्रिटिश हिस्टोरियन का मतलब वो Historians जो ब्रिटिशर्स थे, तो उन्होंने भी यहां पर आकर पास्ट की स्टडी की, राइट। तो उन्होंने क्या किया कि ये हिस्ट्री ऑफ इंडिया जो है ना, इसको तीन पीरियड में बांट दिया। तीन पीरियड में कैसे बांटा? हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश। अब इसका मतलब क्या है? अब जब आप एंशिएंट टाइम पीरियड की बात करते हो तो ब्रिटिशर्स ने यह कहा कि उस टाइम पीरियड में रूलर्स जो थे वो हिंदू थे, तो इसीलिए इन्होंने क्या कहा, जो एंशिएंट टाइम पीरियड है वो हिंदूज का था। फिर इन्होंने मिडवल टाइम पीरियड में क्या देखा कि मुस्लिम रूलर्स ज्यादा रहे, तो इन्होंने इस टाइम पीरियड को मुस्लिम नाम दे दिया। एंड फिर इन्होंने कहा, जैसे कि आप एट्थ क्लास में पढ़ोगे कि मॉडर्न हिस्ट्री में आप देखोगे कि ब्रिटिशर्स का टाइम पीरियड रहा। तो अब देखो ब्रिटिश Historians ने जो है हिस्ट्री को डिवाइड किया हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश में। और हम कैसे पढ़ते हैं?
हम पढ़ते हैं ancient, medieval and modern. Whereas अगर ब्रिटिश Historians की बात की जाए तो उन्होंने हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश इन तीन पीरियड्स में डिवाइड किया था। अब आपको आया समझ में कि क्यों डिवाइड किया था? अगर हम एंशियंट की बात करें तो इन्होंने कहा इस टाइम पीरियड में हिंदू रूलर्स थे, ठीक है, तो इसीलिए इसे हिंदू टाइम पीरियड बोल दिया गया, जो आप सिक्स्थ क्लास में ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हो। अब आप सेवेंथ क्लास में मिडिवल टाइम पीरियड पढ़ रहे हो, ठीक है, सेवेंथ क्लास में, तो इस टाइम पर इन्होंने कहा कि मुस्लिम रूलर्स ज्यादा थे। फिर जब आप एट्थ क्लास में जाओगे ना तो आप मॉडर्न टाइम पीरियड पढ़ोगे तो ब्रिटिश रूलर्स ज्यादा थे। तो इसीलिए इस बेसिस के हिसाब से, रूलर्स के शासन काल के हिसाब से इन्होंने इस पीरियड को डिवाइड किया था हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश में। Okay, now this division was based on the idea that the religion of rulers was only important historical change. अब देखो, ये जो ब्रिटिश Historians ने हिंदू मुस्लिम ब्रिटिश में डिवाइड कर दिया हिस्ट्री ऑफ इंडिया को, ये गलत था। क्यों गलत था? क्योंकि भाई हिस्ट्री सिर्फ राजा के और राजा के रिलीजन के बारे में थोड़ी ना है। हिस्ट्री में तो बहुत सारी चीजें अदर ऐसी होती हैं जो सिग्निफिकेंट हैं, जैसे कि, अ, उस टाइम पीरियड की इकोनॉमी, उस टाइम पीरियड की सोसाइटी, उस टाइम पीरियड में लोगों का कल्चर, वो भी तो मैटर करता है। सिर्फ राजा के ही बारे में थोड़ी ना है history. So such a division, मतलब जो ये ब्रिटिश Historians ने ये डिवीजन किया ना, इसमें किस चीज को इग्नोर किया गया? हमारे सब कॉन्टिनेंट के रिच डाइवर्सिटी को, क्योंकि सिर्फ हिंदू मुस्लिम और ब्रिटिश थोड़ी ना थे हिस्ट्री में, इनके अलावा अदर रिलीजन भी थे एंड सबके अपने अलग कल्चर, अलग लैंग्वेज थी। तो कहने का मतलब है ये जो डाइवर्सिटी हम देख रहे हैं ना आज के टाइम पर, ये पहले भी थी। तो ब्रिटिश Historians ने डाइवर्सिटी को इग्नोर कर दिया था, ठीक है। बस उन्होंने इस पीरियड को बांटा किस चीज के हिसाब से? रूलर्स के रिलीजन के हिसाब से, जो कि गलत था। ओके, तो जिस टाइम पीरियड में ब्रिटिश Historians ने पास्ट हिस्ट्री को बांटा हुआ था, उसको ना आज के टाइम पर बहुत ही कम Historians फॉलो करते हैं। ज्यादातर Historians, अ, बीते हुए टाइम पीरियड के इकोनॉमिक एंड सोशल फैक्टर को पढ़ते हैं। सो, कहने का मतलब है कि अगर हम ब्रिटिश Historians के टाइम पीरियड को फॉलो करेंगे ना, तो हमें पास्ट हिस्ट्री के बारे में उतना अच्छे से पता नहीं चलेगा। सो बेटर है कि हमें उस टाइम पीरियड के इकोनॉमिक एंड सोशल फैक्टर्स को ध्यान में रखकर पास्ट की स्टडी करनी चाहिए। जैसे कि अगर हम उस हिस्ट्री की बात करें जो आपने ऑलरेडी सिक्स्थ क्लास में पढ़ ली है, एंशिएंट टाइम पीरियड, तो उसमें हमने पढ़ा हंटर गैदरर्स के बारे में, अर्ली फार्मर्स के बारे में एंड उन लोगों के बारे में जाना जो टाउन एंड विलेजेस में रहते थे। अर्ली एम्पायर्स के बारे में पढ़ा, अर्ली किंगडम्स के बारे में जाना।
अब इस, अ, साल आप क्या पढ़ोगे, मिडिवल हिस्ट्री पढ़ोगे। तो मिडिवल हिस्ट्री में आप जानोगे कि किस तरीके से पेजेंट सोसाइटीज का स्प्रेड होता है, एंड इन्हीं पेजेंट सोसाइटी में फिर आप इकोनॉमिक डिफरेंसेस भी देखोगे, इसके अलावा सोशल स्टेटस में भी डिफरेंसेस देखोगे। कुछ पेजेंट अमीर होते गए, कुछ पेजेंट जो है वो, अ, बिल्कुल लो क्लास में चले गए। इसके अलावा इसी टाइम पीरियड में आप बहुत ही बड़े एम्पायर्स के बारे में पढ़ोगे, पैन रीजनल स्टेट के बारे में पढ़ोगे, ठीक है, जो कि च-, अ, जैसे चोलास हो गए एंड सुल्तान्स हो गए। ओके, सो आप इस तरीके से बड़े-बड़े Empire के बारे में पढ़ोगे। एंड ये बड़े Empire जो बने थे ना, sometimes at the cost of pastoral and forest people, क्योंकि पास्ट्रल एंड जो फॉरेस्ट पीपल थे इनको तो बहुत सप्रेस किया गया ना। फॉरेस्ट पीपल को तो माइग्रेट होना पड़ा था क्योंकि इनके फॉरेस्ट को क्लियर करा दिया गया था। पास्ट्रल पीपल वो हुए जो चरवाहे होते हैं, जो कैटल को रियर करते हैं, एंड ये लोग घुमंतु होते हैं, एक जगह पर ये लोग, अ, जो है स्टेबल नहीं होते, ठीक है, ये घूमते रहते हैं। तो इनके कॉस्ट पर जो है बड़े-बड़े इंपीरियल स्टेट बनाए गए। Now the development of Hinduism, इस टाइम पीरियड में आप हिंदुइज्म एंड इसके अलावा इस्लाम जो रिलीजन है इनके डेवलपमेंट के बारे में भी पढ़ोगे। एंड आप ये भी जानोगे कि किस तरीके से यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज का अराइवल होता है। एंड यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज में आप, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पढ़ोगे, जो कि आप एट्थ क्लास में जाकर पढ़ोगे, ठीक है। These thousand years of Indian history witnessed considerable change. इन हजार सालों में हमें बहुत सारे कंसिडरेबल चेंजेस देखने को मिले। सो आफ्टर ऑल अगर हम सिक्सटींथ एंड एटीन्थ सेंचुरी को अगर हम एट्थ एंड इलेवेंथ सेंचुरी से कंपेयर करें तो हमें बहुत सारे डिफरेंस देखने को मिलेंगे। So therefore describing the entire period, इसीलिए अगर हम सोचो कि अगर हम सिक्सटीन्थ, एटीन्थ, एट्थ एंड इलेवेंथ इन सारे पीरियड को एक साथ यूनाइट करें तो क्या हमारे लिए ये समझना आसान होगा कि कौन से पीरियड में क्या कुछ हुआ था? नहीं ना। तो जो डिफरेंट पीरियड्स हैं उनको हमें अलग से पढ़ना होता है। जैसे कि अभी हमने ऊपर क्या जाना, ऊपर हमने ancient and medieval time period के डिफरेंस की बात की थी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, फिर भी अगर आप भूल गए हो तो ये जो हमने बात की यहाँ तक ये एंशिएंट टाइम पीरियड की थी, फिर इससे आगे यहाँ पर जो हमने बात की ये मिडिवल टाइम पीरियड की थी, ठीक है। तो इन दोनों में हमने डिफरेंस देखे। अब अगर हम medieval and modern time period की बात करें तो इनके बीच में भी हमें कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है, मतलब डिफरेंस देखने को मिलता है, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट का मतलब होता है डिफरेंस, या ये कह लो एक दूसरे से अलग।
Modernity carries with it a sense of material progress. अब मॉडर्निटी में मतलब मॉडर्न टाइम पीरियड में हमें ये देखने को मिलता है कि भाई इस टाइम पीरियड में काफ़ी सारे, अ, मटीरियल प्रोग्रेस हुए थे, भौतिक प्रोग्रेस हुए थे, टेक्नोलॉजी बहुत, अ, मतलब ज़बरदस्त हो गई थी। इसके अलावा इंटेलेक्चुअल एडवांसमेंट हमें देखने को मिलता है। So this seems to suggest that medieval period was lacking in any change or whatsoever, but of course we know that this was not the case. अब मॉडर्न पीरियड में हम ये पढ़ रहे हैं कि भाई बहुत सारे mat-, material and intellectual advancement हमें देखने को मिला, बट इसका मतलब ये नहीं था कि मिडिवल टाइम पीरियड में कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ था। हमें मिडिवल टाइम पीरियड में भी डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं, लेकिन मॉडर्निटी में या मॉडर्न टाइम पीरियड में उससे थोड़े से और एडवांस लेवल के हमें, अ, डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं, ठीक है। सो, जो ये हजार साल हैं, ये जो Thousand Years हैं, हमें ये देखने को मिलता है कि हमारे सब कॉन्टिनेंट की सोसाइटी में बहुत सारे ड्रेस्टिक ट्रांसफॉर्मेशन हुए। इसके साथ साथ इकोनॉमी में भी चेंज हुए, हमारा सब कॉन्टिनेंट इकोनॉमी में फ्लरिश हुआ, प्रोस्पेरिटी आई। अब इसी प्रोस्पेरिटी ने यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज को अट्रैक्ट किया। अब यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज में आप देखोगे कि British traders, French traders, Portuguese traders, ये सब यहाँ पर आने की कोशिश करते हैं एंड यहाँ पर ये सब अपना सिक्का जमाने की कोशिश करते हैं। So as you read in this book, look out for sign of change. आपको हर चेंज के बारे में जो यहाँ पर साइन दिए गए हैं उस चीज को आपने समझना है, हर साइन को समझना है। इसके अलावा जो भी हिस्टोरिकल प्रोसेस हुए उस चीज को समझना है। इसके अलावा आपको कंपेयर करते चलना है पास्ट, अ, जो हिस्ट्री रही है एक दूसरे से, हर एक पीरियड को आपने कंपेयर करना है। जैसे कि अगर हम बात करें कि मिडिवल टाइम पीरियड की अगर हम बात करें तो हमें उसको एंशिएंट से कंपेयर करते चलना है। फिर हम मॉडर्न टाइम पीरियड की अगर बात करेंगे तो हमें मॉडर्न टाइम पीरियड को जो लास्ट के दो पीरियड हैं एंशिएंट एंड मिडिवल उनसे कंपेयर करते चलना है। तो ये जो कंपैरिजन है ना, अगर आप ये करते चलोगे तो आपको चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होंगी। इनफैक्ट आज के टाइम पर भी अगर आप देखोगे तो आप ये देखो कि कितना चेंज हुआ है या फिर सबका सब बिल्कुल सेम है। तो आप कह तो नहीं सकते कि सबका सब सेम है। जैसे कि आप अपने टाइम पीरियड की, अपने मम्मी पापा के एंड अपने दादा दादी के, अपने नाना नानी के, परदादा परदादी के टाइम पीरियड की भी अगर आप बात करोगे ना तो आपको देखने को मिलेगा कि कुछ एक सालों में ही इतना बदलाव हो जाता है, जबकि यहाँ पर तो हम फिर भी हजारों सालों की बात कर रहे हैं। ठीक है, चलिए अब हमारा जो ये टॉपिक है ये कंप्लीट होता है। पूरी सेवेंथ क्लास की जो ये हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर है ये कंप्लीट होता है। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसके अलावा मेरे साथ टेलीग्राम Instagram पर जुड़ सकते हैं, दोनों की आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी एंड डिस्प्ले बॉक्स पर भी आपको दिख रही होगी। Thank you so much for watching this video. पहली बार आए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना। Thank you, bye bye.